Hello guys, hello hello hello, what's up, क्या हाल चाल है सबके? I hope कि सब लोग अच्छे होंगे। This is your NV sir and एक बार फटाफट मुझे कंफर्म कर देना, ठीक है? आवाज आ रही है सबको? Yes yes yes, so that we can get started, ठीक है? आज का जो JEE Brief है, ठीक है, इसमें हम करने वाले हैं sequence and series, तो काफी इंपॉर्टेंट चैप्टर है। यस, मेरे ख्याल से आवाज तो आ रही है, ठीक है। तो I think everything is perfect and start करते हैं। JEE Brief वाली जो सीरीज है डेफिनेटली इसको आप फॉलो करना। फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ्स सारे के सारे सब्जेक्ट्स के लिए ये जो पर्टिकुलर सीरीज है ये हमने स्टार्ट करी है एंड 40 दिन के अंदर अंदर आपका जो पूरा जेईई सिलेबस है उसको हम यहाँ पे रिवाइज करने वाले हैं, ठीक है। तो I hope कि सब लोग अच्छे होंगे। हालांकि मेरा गला अभी भी थोड़ा सा खराब है, कल भी थोड़ा सा खराब था, ठीक है, बट एनीवेज हम स्टार्ट करेंगे सीक्वेंस सीरीज को। आज हम पूरा का पूरा फोड़ने वाले हैं। काफ़ी यहाँ पे वेटेज वाइज भी अगर बात करें तो काफ़ी इंपॉर्टेंट चैप्टर है, राइट। डेफिनेटली मतलब जो टॉप टेन चैप्टर्स होते हैं ना मैथमेटिक्स के, JEE Main का वेटेज अगर आपको नहीं पता है तो डेफिनेटली इसके ऊपर एक हमने डेडिकेटेड वीडियो भी बनाया था, ठीक है, तो वो देख लेना। जेईई एडवांस का वेटेज भी हमने एक डेडिकेटेड वीडियो बना रखा है, वो भी आप देख सकते हो। आ, बाकी आ, मैं आपको बता देता हूँ कि जो टॉप टेन चैप्टर्स है JEE Main में, जो सबसे हाई वेटेज वाले चैप्टर्स होते हैं ना, one two three four five six till ten, top ten में ये वाला जो चैप्टर है ये तीसरे चौथे पे आता है, मतलब one of the most important chapters आप इसको बोल सकते हो, ठीक है। तो डेफिनेटली है ना, मतलब यहाँ से आप मान के चलो कि मिनिमम से मिनिमम दो से तीन सवाल तो आते ही आते हैं, राइट। तो काफी अच्छे से अपने को पढ़ना है एंड sequence and series पूरा ही अपने को डिटेल में समझना है, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं, ठीक है। बिफोर we start एक और चीज मैं आपको बता देता हूँ, जेईई बूस्टर अपना जो बैच है ये ऑलरेडी लाइव हो चुका है एंड I think बहुत सारे बच्चों ने इसमें ऑलरेडी एनरोल भी कर लिया है, तो आप इसको चेकआउट जरूर से कर लेना, है ना। ये vora classes के ऐप के ऊपर ऑलरेडी अवेलेबल है, तो अगर किसी बच्चा, कोई भी बच्चा है जो नया है जिसको नहीं पता है, तो डेफिनेटली आप उसके साथ भी ये शेयर कर सकते हो, ठीक है। चलिए तो स्टार्ट करते हैं, है ना। सबसे पहले मैं आपको बता देता हूँ कौन कौन से टॉपिक्स हम यहाँ पे कवर करेंगे, तो सारे ही करेंगे, ठीक है, सारे ही टॉपिक हम कवर करेंगे। सबसे पहले स्टार्ट करेंगे एपी से, एरिथमेटिक प्रोग्रेशन, फिर ज्योमेट्रिक प्रोग्रेशन, फिर एजीपी, एरिथमेटिक ज्योमेट्रिक प्रोग्रेशन इसको बोलते हैं, तो वो भी डिटेल में पढ़ेंगे। फिर मिसलेनियस सीरीज भी आपकी बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, इनफैक्ट सुपर इंपॉर्टेंट है, ठीक है। और फिर लास्ट में हम बात करेंगे मीन्स के बारे में। मीन्स मतलब arithmetic mean, geometric mean, harmonic mean, जो भी मीन्स होती है उसके बारे में भी यहाँ पे डिटेल में डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो एक एक करके स्टार्ट करते हैं एंड सारी की सारी चीजें एक एक करके हम डिस्कस करेंगे। बहुत सारे क्वेश्चंस भी है, तो डेफिनेटली है ना, सब कुछ इसमें आपको कराया जाएगा, आपको बिल्कुल टेंशन नहीं लेना है, बस इसको शिद्दत के साथ फॉलो करना है, ठीक है। फॉलो करोगे तो आपको डेफिनेटली फायदा मिलेगा ही मिलेगा, that is my guarantee, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं सबसे पहले एरिथमेटिक प्रोग्रेशन। देखो एपी मेरे ख्याल से मोस्टली सबको आता ही है कहीं ना कहीं, है ना, एक बार तो हम पढ़ ही चुके हैं इसको एरिथमेटिक प्रोग्रेशन।
और इनफैक्ट एपी तो टेंथ में पढ़ाया जाता है, राइट। तो काफी सिंपल सा टॉपिक होता है, तो इसको थोड़ा फटाफट से कवर करेंगे, ठीक है, थोड़ा स्पीड में कवर करते हैं और सीधा सीधा सवालों पे आते हैं कि आखिर जेईई मेंस में किस तरीके के क्वेश्चन आपको अरिथमेटिक प्रोग्रेशन में देखने को मिलता है, ठीक है। तो एपी का क्या मतलब होता है, जैसे मान लो कि फर्स्ट टर्म ए है, है ना। एपी में यह है कि आपको सेम नंबर हर बार ऐड करना है, आपको सेम नंबर हर बार ऐड करना है। तो जैसे मान लो फर्स्ट टर्म है ए, तो अगला टर्म हो जाएगा ए प्लस डी। यहाँ पे जो डी होता है ना, इसको बोलते हैं कॉमन डिफरेंस, तो हर बार आपको डी ऐड करना है। अगला टर्म हो जाएगा ए प्लस टू डी, ठीक है। सिमिलरली और अगला टर्म हो जाएगा ए प्लस थ्री डी, है ना। ये आपका फर्स्ट टर्म है, ये आपका सेकेंड टर्म है, ये आपका थर्ड टर्म है, ये आपका फोर्थ टर्म है। तो इसी तरीके से आप पैटर्न देख के बता दो कि एनथ टर्म कितना आएगा। देखो पैटर्न दिख गया कि नहीं, जो सेकेंड टर्म है उसमें वन डी है, है ना। थर्ड यहाँ पे थ्री है तो यहाँ पे टू है, यहाँ पे फोर है तो यहाँ पे थ्री है, मतलब एक कम होता है। तो एनथ टर्म का फॉर्मूला क्या बन गया, एनथ टर्म का फॉर्मूला बन गया a plus n minus one d. और यही तो हमने पढ़ा था बचपन में भाई, फर्स्ट टर्म ए होता है, सेकंड टर्म क्या होता है, ए प्लस डी होता है। यहाँ पे ए क्या है, a is the first term, d is the common difference, और इसी को हम एपी बोलते हैं, है ना। अरिथमेटिक प्रोग्रेशन मतलब difference of two consecutive terms will be constant. तो ये सबको पता ही है, राइट। यहाँ पे एक फॉर्मूला जो सुपर इंपॉर्टेंट है वो है एनथ टर्म वाला फॉर्मूला। तो एनथ टर्म का फॉर्मूला आपको पता होना चाहिए, बस जो भी सवाल आएगा वो इस बेसिक फॉर्मूला के ऊपर डेफिनेटली आपको पूछा जा सकता है। और कभी-कभी इसका सम भी पूछ लेते हैं, है ना। They might also ask you कि find out sum of all the n terms. ये जितने भी टर्म्स है इन सबको ऐड कर दो, इन सबका सम निकालो, sum of the first n terms. तो इनका जो सम होता है उसको हम डिनोट करते हैं एस एन के साथ। एस एन का फॉर्मूला याद है किसी को? एस एन का फॉर्मूला क्या होता है? अगर मुझे सम ऑफ एन टर्म्स निकालना है एपी में, तो ये भी मेरे ख्याल से सबको याद ही होगा, राइट। बहुत बेसिक सा फॉर्मूला होता है, number of terms divided by two, और यहाँ पे आ जाएगा टू ए, बस ए की जगह टू ए होता है, बाकी सब सेम ही होता है, two a plus n minus one d, है ना। So this is the formula to find out sum of, ये एस मतलब sum, sum of the first n terms of an AP. और जो एनथ टर्म होता है उसको कभी-कभी ए एन से भी रिप्रेजेंट करते हैं, ठीक है, कभी ए एन से करते हैं, कभी टी एन से करते हैं, अल्टीमेटली सब एक ही बात है। एनथ टर्म ये भी वही है, nth term, nth term is a plus n minus one d, a is the first term, n is the number of terms, d is the common difference, यहाँ पे भी वही है। और एस एन का एक और फॉर्मूला भी होता है, राइट। अगर आपको ये यूज नहीं करना है तो आप ये वाला भी यूज कर सकते हो, n by two first term plus last term. यहाँ पे आप ऐसे लिख सकते हो, first term F T, first term plus last term, ठीक है, first term plus last term, या फिर कुछ बुक्स में आप देखोगे तो ऐसा भी लिखा रहता है कि भाई ए प्लस ए एन, ठीक है, first term plus last term ही तो है, ए मतलब फर्स्ट टर्म और ए एन, ये ए एन है लास्ट टर्म, ठीक है, तो ए प्लस ए एन। तो आप इस तरीके से ये वाला फॉर्मूला भी यूज कर सकते हो। ये वाला फॉर्मूला पर्टिकुलरली तब यूज करेंगे जब लास्ट टर्म गिवन होगा, और अगर नंबर ऑफ टर्म्स गिवन है, कॉमन डिफरेंस गिवन है, तो इस वाले को यूज कर लेना। तो टोटल ये तीन फॉर्मूलाज आपको इंपॉर्टेंट है एपी में। इसके ऊपर भी क्वेश्चन आते हैं, आपको ऐसा लग रहा होगा कि सर ये सब तो टेंथ में पढ़ा है, लेकिन जेई मेंस के अंदर सवाल आता है, <laughs> ठीक है, तो इसीलिए आपको ये सब पता होना चाहिए, इतना तो मतलब बेसिक है, ठीक है। फिर प्रॉपर्टीज पे आते हैं, तो यहाँ पे कुछ कुछ प्रॉपर्टीज भी देख लेते हैं, ठीक है। टोटल कितनी प्रॉपर्टी है, तीन चार, ये पांच और ये छह, total six properties are there, ठीक है। तो एपी की सारी प्रॉपर्टी मैंने एक ही स्लाइड में डाल दी है, सो that आप इसको भूलोगे नहीं, और अगर किसी को रिवीजन भी करना है तो फटाक से कर सकते हैं, है ना। एक एक प्रॉपर्टी के मतलब बहुत ज्यादा डिटेल में नहीं जाएंगे, बट आपको डेफिनेटली ये जो प्रॉपर्टीज है वो पता होनी चाहिए। तो पहली प्रॉपर्टी एंड एंड ये बहुत मतलब सिंपल और बेसिक प्रॉपर्टीज है, तो कहीं ना कहीं हमें पता भी है, राइट। जैसे पहली प्रॉपर्टी क्या है, पहली प्रॉपर्टी ये है कि ईच टर्म, अगर if each term of AP is increased और डिक्रीज्ड और मल्टीप्लाइड और डिवाइडेड, अगर मान लो मेरे पास कोई एपी है, अगर मैंने हर एक टर्म को इंक्रीज कर दिया, हर एक टर्म में प्लस वन कर दिया, तो जो नया आएगा ना वो भी एपी ही होगा। अगर मैं हर एक टर्म को डिक्रीज कर दूं तो भी जो रिजल्टिंग आएगा वो एपी ही होगा। अगर जैसे मान लो ना, आप एग्जांपल ले लो, मान लो वन टू थ्री फोर, ये भी तो एक एपी है, right, this is one AP, one two three four ऐसे जा रहा है। अगर मैं हर एक टर्म को टू से मल्टीप्लाई कर दूं, हर एक को मैंने मल्टीप्लाई कर दिया टू के साथ, तो नई सीरीज क्या आएगी, नई सीरीज ऐसी आएगी ना टू फोर सिक्स एट, तो देखो वो भी एपी है, ये भी तो एपी है ना, टू फोर सिक्स एट, ये भी क्या है, ये भी एक एपी है। तो ये मेरे ख्याल से चमक गया। अगर आप हर एक टर्म को ऐड करोगे, मल्टीप्लाई करोगे, सब्ट्रैक्ट करो या डिवाइड करो, कुछ भी करो, जो रिजल्टिंग आएगा वो एपी ही आएगा। So that is the first property. Second property क्या है, सेकेंड प्रॉपर्टी ये है कि अगर आपको एपी में कभी भी तीन टर्म्स अज्यूम करना होता है ना, इनफैक्ट जेई मेंस के अंदर सबसे ज्यादा सवाल यहीं से आते हैं, ठीक है। अगर आपको तीन टर्म्स अज्यूम करने हैं तो हमेशा ऐसे अज्यूम करते हैं। इसका फायदा ये होता है कि कैलकुलेशन में आपको बेसिकली यहाँ पे थोड़ा सा फायदा होगा, क्योंकि ये माइनस डी और प्लस डी कैंसिल हो जाता है। तो जनरली अगर आपको sum of the first three terms given है ना, तो, तो फिर आपको ऐसे ही अज्यूम करना चाहिए। अब इसमें एक डाउट ये आता है कि सर कभी तो हम नॉर्मल तरीके से अज्यूम करते हैं ए, ए प्लस डी और ए प्लस टू डी, और कभी तो आप बोलते हो कि सर इस तरीके से अज्यूम करना चाहिए। तो इस तरीके से अज्यूम करने का आपको फायदा तभी मिलेगा जब आपको सम गिवन होगा। अगर सम गिवन है तो ऐसे अज्यूम कर लो, अगर सम गिवन नहीं है, क्योंकि सम गिवन होगा तभी तो ये कैंसिल होगा ना, माइनस डी और प्लस डी। अगर प्रोडक्ट गिवन है तो फिर इसका कोई ज्यादा फायदा आपको होगा नहीं, ठीक है। सम गिवन होता है तो आपकी कैलकुलेशन थोड़ी सी क्या रिड्यूस हो जाती है, थोड़ी सी नहीं बहुत सारी रिड्यूस हो जाती है इनफैक्ट, ठीक है। तो अगर आपको तीन टर्म अज्यूम करने हैं तो इस तरीके से आप कर सकते हो।
अच्छा, इसमें एक और गलती हो जाती है बार बार। जैसे मान लो कि एक सवाल आया, उसमें बोला कि तीन टर्म्स आप एपी के अज्यूम करो, हमने कर लिया अज्यूम, इस तरीके से अज्यूम कर लिया, और फिर लास्ट में पूछा होता है कि find out the sum of the first fifty terms, और आपने फॉर्मूला लगा दिया n by two, two a plus n minus one d. वहां पे ए जो है ना वो फर्स्ट टर्म नहीं है, क्योंकि ए तो सेकेंड टर्म है ना, आप ध्यान से देखो तो यहाँ पे ये गलती हो जाती है। अगर आप टर्म्स को इस तरीके से मान रहे हो then a minus d is the first term. तो जब आप फॉर्मूला में सब्सटीट्यूट करो a minus d will be the first term, a तो सेकेंड टर्म है और ए प्लस डी जो है वो तो थर्ड टर्म है। तो आप ये गलती मत करना, है ना। इस तरीके से मानना है तो मान लो, आप अज्यूम कर लो, कोई दिक्कत नहीं है, बट फिर आपको ये पता होना चाहिए कि this is the first term. अगर आप चार टर्म्स को अज्यूम करोगे then this is the first term, यहाँ पे this is the first term, यहाँ पे this is the first term. तो सिमेट्रिकली आप अज्यूम कर सकते हो, बट ये ध्यान रखो कि फर्स्ट टर्म आपका ए नहीं है, फिर आपका ए माइनस डी है फर्स्ट टर्म, ठीक है। तो सेकंड प्रॉपर्टी भी आपको क्लियर है क्या। थर्ड प्रॉपर्टी क्या है? थर्ड प्रॉपर्टी भी अगेन सिंपल है कि जो कॉमन डिफरेंस है, common difference can be anything, it can be zero also, it can be positive also और it can be negative also, ठीक है। अगर कोई भी एपी है जिसका कॉमन डिफरेंस नेगेटिव है तो वो डिक्रीजिंग एपी है, अगर कॉमन डिफरेंस जीरो है तो वो कांस्टेंट एपी है, और, और अगर common difference greater than zero है, मतलब पॉजिटिव है कॉमन डिफरेंस, तो फिर वो इंक्रीजिंग एपी उसको बोलते हैं, ठीक है। सिमिलरली फोर्थ प्रॉपर्टी क्या है? फोर्थ प्रॉपर्टी ये है कि जो भी इक्विडिस्टेंट वाले टर्म्स होंगे ना उनका सम कांस्टेंट होता है। मतलब आप फर्स्ट टर्म और लास्ट टर्म को ऐड करो एपी में, या सेकंड और सेकंड लास्ट को ऐड करो, थर्ड और थर्ड लास्ट को ऐड करो, तो ये कांस्टेंट होता है सम, ठीक है। तो इक्विडिस्टेंट वाले जो टर्म्स होते हैं उनका सम कांस्टेंट होता है, that is the fourth property. Fifth property क्या है? फिफ्थ प्रॉपर्टी एक्चुअली किसी भी सीक्वेंस या किसी भी सीरीज के लिए वैलिड है, ठीक है। ये है कि अगर आपको एनथ टर्म निकालना है तो पहले आप सम ऑफ एन टर्म्स निकाल लो और उसमें से एन माइनस वन का सब्ट्रैक्ट कर दो। आपने सम ऑफ एन टर्म्स निकाला और उसमें से एन माइनस वन का जो सम है वो सब्ट्रैक्ट कर दिया, तो लास्ट वाला एक टर्म ही तो बचेगा, है ना। तो टी एन क्या होता है? टी एन होता है एस एन माइनस कर दिया S n minus one, sum of the first n terms, और उसमें से sum of the first n minus one terms को माइनस कर दिया, तो एक बचेगा बेसिकली, ठीक है। और लास्ट प्रॉपर्टी यह है कि एपी के अंदर two times the middle term is always equal to first term plus last term. आप ऐसे याद करो, first plus last is always equal to two times the middle term, ठीक है। तो प्रॉपर्टीज क्लियर है क्या? मेरे ख्याल से प्रॉपर्टीज क्लियर है तो फिर हम आगे बढ़ सकते हैं। अच्छा, आजकल ना एक और टाइप के सवाल बहुत आ रहे हैं, वो है मिडिल टर्म वाले, है ना। आपको एपी में आपने ऐसे क्वेश्चन तो करे होंगे कि भाई थर्टींथ टर्म निकालो, फिफ्टींथ टर्म निकालो, ये वाला टर्म निकालो, वो वाला टर्म निकालो, सम निकालो, इतने टर्म्स का सम निकालो, ये सम वो सम। लेकिन आजकल जो ट्रेंडिंग है वो है मिडल टर्म, ठीक है। तो मिडल टर्म वाले सवाल भी थोड़े बहुत आने स्टार्ट हो चुके हैं, तो आपको पता होना चाहिए कि मिडल टर्म कैसे निकालेंगे। बताओ कैसे निकालेंगे। अगर कोई ये ये जो कॉन्सेप्ट है, again this is valid for any sequence. अगर कल को जीपी भी है तो जीपी में भी मिडल टर्म तो सेम ही होगा ना। यस, तो बेसिकली मिडल टर्म का कॉन्सेप्ट है and it is valid for all, ठीक है। यही सेम कॉन्सेप्ट हर जगह लगेगा। It is valid for all sequences आप बोल सकते हो, या for all the series it is valid, ठीक है। तो कॉन्सेप्ट क्या है? कॉन्सेप्ट ये है कि देखो अगर n का वैल्यू इवन होता है तो मिडल टर्म क्या आएगा, एक तो अपने को ये देखना पड़ेगा, और अगर n का वैल्यू ऑड है तो मिडल टर्म क्या आएगा, एक अपने को ये देखना पड़ेगा। अब देखो जब भी आपको कंफ्यूजन होता है तो आप क्या कर सकते हो, एक छोटा सीक्वेंस ले सकते हो। जैसे मान लो कि मैंने एक छोटा सा सीक्वेंस ले लिया जिसमें नंबर ऑफ टर्म्स जो है वो पांच है मान लो, है ना, first term, second term, third term, fourth term और ये फिफ्थ टर्म। तो मिडल टर्म कौन सा है? अगर एक सीक्वेंस है जिसमें पांच ही टर्म है तो ये वाला है मिडल टर्म। अब मैं यहां तक कैसे पहुंचूंगा? ये तो चलो पांच ही टर्म थे तो आपने गिनती कर ली और आपको ऑब्जर्वेशन से दिख गया कि भाई this is the middle term. लेकिन कल को 101 टर्म होंगे तो कौन सा वाला होगा मिडिल टर्म? तो इसके लिए सिंपल ये कॉन्सेप्ट होता है कि अगर नंबर ऑफ टर्म्स आपके ऑड है, अगर नंबर ऑफ टर्म्स आपके ऑड है, यहाँ पे देखो टोटल कितने टर्म्स है, पांच, तो अगर नंबर ऑफ टर्म्स ऑड है तो ये थ्री आपको कैसे मिलेगा? ये ऐसे मिलेगा ना, जो भी नंबर ऑफ टर्म्स है उसमें प्लस वन करो और डिवाइड बाई टू कर दो, five plus one six, six by two तो थ्री मिल जाएगा। तो जब भी नंबर ऑफ टर्म्स ऑड होता है मिडिल टर्म आपका हमेशा आएगा n plus one by two term आएगा। This will be the middle term. समझ गया? जब भी n का वैल्यू ऑड होगा ये होगा मिडिल टर्म। और अगर n का वैल्यू इवन है तो अगर मान लो कि नंबर ऑफ टर्म्स छह है, एक सीक्वेंस है जिसमें total six terms are there, if total six terms are there तो मिडिल टर्म दो आएगी भाई, इसमें दो मिडिल टर्म आएगी ना, एक ये भी मिडिल टर्म है और एक ये भी मिडिल टर्म है। तो अगर नंबर ऑफ टर्म्स इवन होते हैं देन ऑलवेज देखो ये थ्री कैसे मिलेगा आपको, सिक्स बाई टू करके मिलेगा ना, और ये उसका अगला वाला है six by two plus one का आप बोल सकते हो। मतलब बेसिकली अगर नंबर ऑफ टर्म्स इवन है तो आप ऐसे याद कर सकते हो कि एन बाई टू टर्म, एक तो ये मिडल टर्म होगा एंड जो दूसरा होगा ना वो इसका अगला वाला होगा, एन बाई टू का वैल्यू जो भी है उसमें प्लस वन कर देना तो आपको अगला वाला भी मिल जाएगा। समझ गए? तो ये इसमें दो मिडल टर्म आएंगे, इसमें एक ही मिडल टर्म आएगा। तो ये कॉन्सेप्ट है, इसको आप याद करो और यही अपने को लगाना होता है, ठीक है। यस, तो बस इसको याद करना पड़ेगा, जितना जल्दी याद कर लोगे उतना आसानी से आप यहाँ पे मिडल टर्म निकाल पाओगे। कल को मान लो एक ऐसी सीक्वेंस आ गई जिसमें नंबर ऑफ टर्म्स मान लो 101 है, A A one A two A three ऐसे करके है ना, one zero one terms are there, तो बताओ मिडल टर्म कौन सा आएगा?
मिडल टर्म आएगा, एन का वैल्यू ऑड है, अगर एन का वैल्यू ऑड है तो ये फॉर्मूला लगेगा 101 प्लस 1 डिवाइडेड बाई 2, मतलब ये आएगा मिडल टर्म। मिडल टर्म आपका आएगा 102 डिवाइडेड बाई 2, मतलब बेसिकली फिफ्टी फर्स्ट टर्म जो होगा ना वो आपका मिडल टर्म होगा, मतलब आप बोल सकते हो A fifty one, this is the middle term. Middle term होगा फिफ्टी फर्स्ट टर्म जो होगा ना वो मिडल टर्म होगा, ठीक है। आई होप कि ये चमक चुका है सबको। और आगे बढ़ते हैं। अब देखो जेईई मेन 2023 का सवाल है, ठीक है। यहाँ पे आपको मिडल टर्म के ऊपर ही सवाल पूछा गया था। मैंने आपको बोला ना आजकल ये सब पॉपुलर है थोड़ा सा। यस, तो यहाँ पे देखो एक आपको एपी गिवन है, है ना, जिसका फर्स्ट टर्म आपको क्लियरली गिवन है कि 8 है, है ना। फर्स्ट टर्म इज 8, ए वन का वैल्यू 8 है, बाकी ए टू ए थ्री ऐसे करते हैं एक एपी है। और ये जो एपी है इसमें आपको बोल रहा है कि if the sum of the first four terms is 50, तो sum of the first four terms आपको गिवन है, तो इसका मतलब एक इक्वेशन बन जाएगी ना, ए ए प्लस डी ये सेकेंड टर्म, फिर ए प्लस टू डी ये थर्ड टर्म, और ए प्लस थ्री डी ये fourth term, and sum of the first four terms आपको कितना गिवन है, 50 गिवन है। मतलब इसको आप सॉल्व कर लो, इसको सॉल्व करेंगे तो ए ए ए और ए चार बार आएगा ये, ठीक है, तो ये चार बार, और डी प्लस टू डी तो थ्री डी हो गया और सिक्स डी हो गया। दिस इज इक्वल टू अपने को 50 गिवन है, और ए का वैल्यू अपने को फर्स्ट टर्म गिवन है, राइट, फर्स्ट टर्म इज 8। अगर फर्स्ट टर्म 8 है तो यहाँ पे सब्सटीट्यूट कर दो, 8 इंटू फोर ये 32 हो गया। यहां से बेसिकली आपको कॉमन डिफरेंस मिल जाएगा, तो कॉमन डिफरेंस बताओ कितना मिलेगा, 18 आ गया, तो डी का वैल्यू 3 आ गया, ठीक है। यहां से क्लियरली आपको कॉमन डिफरेंस मिल गया। अब एक बार कॉमन डिफरेंस मिल गया, उसके बाद देखो क्या बोल रहा है, और बोल रहा है कि and the sum of the last four terms is 170। तो अब लास्ट फोर टर्म्स का सम आपको लिखना पड़ेगा, आखिरी वाले चार टर्म का सम, ठीक है। तो लास्ट वाला टर्म कौन सा होता है, लास्ट वाला टर्म होता है a plus n minus one d, ये लास्ट टर्म है। फिर लास्ट सेकेंड टर्म कौन सा होगा, a plus n minus two d आ जाएगा ना। फिर उससे पीछे वाला ये आ जाएगा a plus n minus three into d, और फिर a plus n minus four into d, और इसका ये समेशन कितना गिवन है आपको, ये समेशन अपने को गिवन है 170। तो ये एक इक्वेशन ये भी गिवन है कि भाई जो आखिरी वाले चार टर्म्स है उनका सम आपको गिवन है, राइट। तो again a plus a plus a plus a, तो चार बार आ गया फोर ए, ठीक है। और अगर आप डी को कॉमन ले लो, अगर डी को कॉमन ले लेंगे तो कितना आ जाएगा, डी को कॉमन ले लिया तो फोर एन आ जाएगा, और ये माइनस वन है, माइनस टू है तो माइनस थ्री हो गया, और ये कितना हो गया माइनस सिक्स हो गया, और टेन हो जाएगा ना। मतलब कैलकुलेशन करो आप, इसमें कैलकुलेशन करनी है, into d, this is equal to 170 आपको गिवन है। तो यहां से एन का वैल्यू निकल जाएगा, राइट, क्योंकि आपके पास कॉमन डिफरेंस तो है ही, आपके पास फर्स्ट टर्म भी है ही, तो यहां से एन का वैल्यू आप एक बार फटाफट निकालो, ठीक है। तो फोर ए, फोर ए हो जाएगा थर्टी टू, plus four n minus ten into common difference है थ्री का, है ना। तो सारी वैल्यू पुट कर दो, put putting all the put putting all the values and find the value of n. N का वैल्यू कितना आएगा, यहां से आ जाएगा वन थर्टी एट आ रहा है क्या, one thirty eight divided by three, तो दिस इज हाउ मच, ये हो जाएगा फोर टाइम्स फोर्टी सिक्स आ गया ये, तो फिफ्टी सिक्स डिवाइडेड बाई फोर आ जाएगा, fifty six divided by four, fourteen आ गया एन का वैल्यू। एन का वैल्यू फोर्टीन आ रहा है, नंबर ऑफ टर्म्स कितने आ रहे हैं फोर्टीन। और अब आपको क्या बोल रहे हैं, अब आपको निकालना क्या है, आपको निकालना है product of its middle two terms, मतलब जो दो मिडल टर्म आएगी, क्योंकि एन का वैल्यू इवन है तो मिडल टर्म दो आएगी ना, उन दोनों मिडल टर्म का प्रोडक्ट आपको पूछा जा रहा है। तो मिडल टर्म कौन कौन सी आएगी, मिडल टर्म एक तो आएगी एन बाई टू और एक आएगी n by two plus one, मतलब एक आएगी seventh term is the middle term और ये हो जाएगा eighth term is the middle term, ठीक है, eighth term is the middle term. तो बस इन दोनों टर्म्स का प्रोडक्ट आपको पूछ रहा है, मतलब आपको ये पूछ रहा है a seven into a eight, तो ये आपको निकालना है, this is the required quantity. तो ये निकाल लोगे, ए सेवन निकाल लोगे ना, अब ये तो आराम से हो जाएगा, this is nothing but a plus six d and this is nothing but a plus seven d. Sequence series के जो सवाल होते हैं इतना कैलकुलेशन तो रहेगा ही, ठीक है, अब इससे कम आप एक्सपेक्ट नहीं कर सकते हो। डी का वैल्यू थ्री है तो ये एटीन हो जाएगा और यहाँ पे एट प्लस ट्वेंटी वन हो जाएगा, तो अल्टीमेटली कितना आ रहा है ये देख लेना, मतलब कैलकुलेशन आप कर सकते हो, ठीक है। This is twenty six into twenty nine, तो फाइनली आप ये सब सॉल्व करोगे यही आएगा, आप करके देखो सेवन हंड्रेड एंड फिफ्टी फोर आ रहा है क्या, फाइनल आंसर आपको सेवन हंड्रेड एंड फिफ्टी फोर आपको मिल जाएगा। तो कितने लोगों को कॉन्सेप्ट क्लियर है भाई? एक तो आपको गिवन था कि sum of the first four terms और एक आपको गिवन था sum of the last four terms, तो पहली चार और आखिरी वाली चार, यहां से डी निकला, यहां से एन निकला, और एन निकल गया तो फिर मिडिल टर्म तो निकल ही जाएगा। एन का वैल्यू अगर इवन है तो दो आएगी मिडिल टर्म, और जो दो आएगी ना उनका मल्टीप्लीकेशन पूछा था, product of the two middle terms पूछा था, ठीक है। और आगे बढ़ते हैं, एक और सवाल करेंगे। एपी के ऊपर ही आप देख रहे हो, मतलब खाली basic formula, sum of terms number of terms, इसी के ऊपर भर भर के सवाल है, मतलब इसकी गिनती नहीं है, आप गिनते गिनते थक जाओगे <laughs> इतने सवाल है खाली एपी के ऊपर। एपी और जीपी के ऊपर ही मैक्सिमम सवाल है। इनफैक्ट आप जो बाद बाद में पढ़ते हो ना उनके ऊपर तो बहुत कम सवाल है, ठीक है। तो यस, यही मेन इंपॉर्टेंट टॉपिक जो है इस चैप्टर के अंदर भी अगर आप देखोगे ना तो एपी इंपॉर्टेंट है, जीपी इंपॉर्टेंट है, थोड़े बहुत एजीपी के सवाल आते हैं और बाकी मिसलेनियस के भी है ना ऑलमोस्ट उतने ही आते हैं जितने एपी जीपी के आते हैं। यस, तो डेफिनेटली आ, अगला सवाल ट्राई करते हैं। A one A two A N, ये एरिथमेटिक प्रोग्रेशन है अगेन, मतलब ये एपी का सवाल है और ये एपी ऑफ नेचुरल नंबर्स है। अच्छा, यहाँ पे ये स्पेसिफाइड है कि आपके जो टर्म्स है ना वो डेसिमल नहीं होने चाहिए, वो नेचुरल नंबर्स है, ठीक है। तो ये सारे के सारे टर्म्स नेचुरल नंबर आना चाहिए। If the ratio of sum of the first five terms, तो sum of the first five terms और रेशियो लेना है to the sum of the first nine terms, ठीक है। ये रेशियो आपको गिवन है और ये रेशियो कितना गिवन है, फाइव अपॉन सेवनटीन, ये गिवन है आपको। और फिर ये भी गिवन है, देखो अगली इक्वेशन ये गिवन है, इसको मैं यहाँ पे लिखता हूँ एक सौ दस और एक सौ दस और एक सौ बीस के बीच में है ए फिफ्टीन, मतलब आपका जो फिफ्टींथ टर्म है वो इन दोनों के बीच में है कहीं ना कहीं। तो एक इक्वेशन अपने को ये गिवन है और एक इक्वेशन अपने को ये गिवन है, ये दो इक्वेशन अपने को गिवन है और दो वेरिएबल होते हैं ए और D, first term common difference, तो कहीं ना कहीं सॉल्व करना पड़ेगा। अब सॉल्व करते हैं, ठीक है। सॉल्व कैसे करेंगे, तो ये बन जाएगा फाइव बाई टू, है ना। एस एन का फॉर्मूला लगा दो, एस एन का फॉर्मूला क्या होता है, N by two, two A, okay, two A, तो ए का वैल्यू स्पेसिफाइड तो है नहीं, तो आप ऐसे ले लो two A plus N minus one, मतलब फाइव माइनस वन तो फोर, तो फोर डी आ जाएगा। सिमिलरली नीचे आ जाएगा nine by two, two A plus eight D आ जाएगा ना, N minus one D, and this is equal to seven नहीं फाइव अपॉन सेवनटीन, ठीक है, फाइव अपॉन सेवनटीन। तो एक बार यहाँ से आपको कैलकुलेशन करनी पड़ेगी, क्या क्या कैंसिल हो रहा है, ये कैंसिल हो जाएगा, फाइव से फाइव कैंसिल हो जाएगा, क्रॉस मल्टीप्लाई कर देना, ठीक है। तो यहाँ से देखो फर्दर कैलकुलेट करेंगे तो सेवनटीन गया इधर, seventeen into two A plus four D ये आ रहा है, और ये नाइन जाएगा इधर, ठीक है। तो this is equal to nine into two A plus कितना है एट डी, ठीक है। तो ये अब इसको सॉल्व करना, तो ये आ गया thirty four A plus sixty eight D, this is equal to eighteen A plus seventy two D, ये आ गया। तो यहाँ से आ गया sixteen A is equal to four D, मतलब बेसिकली ये आ गया four A equal to D आ गया, ये आ रहा है। देखो फाइनली हमने कैलकुलेट करके ये निकाल दिया कि भाई four A is equal to D. ये तो कुछ नहीं कैलकुलेशन है, ये इक्वेशन गिवन थी तो हमने सॉल्व कर लिया वैल्यू पुट करके, ठीक है। तो ये आ गया। <clears throat> अब अब ये वाली इक्वेशन निकालो, तो यहाँ पे देखो आपको निकालना है ए फिफ्टीन। ए फिफ्टीन क्या होता है, ए फिफ्टीन होता है ए प्लस फोर्टीन डी, यही तो होता है। तो ए प्लस फोर्टीन और डी, डी का वैल्यू कितना है फोर है, ओके, डी का वैल्यू है फोर ए, तो ये कितना हो जाएगा fifty six plus one, fifty seven A आ गया ना ये ओवरऑल, तो फिफ्टी सेवन ए आ गया ये। और ये जो फिफ्टी सेवन ए है उसका वैल्यू इन दोनों के बीच में होना चाहिए, समझ गया ना। मतलब हमने बेसिकली ए फिफ्टीन की वैल्यू निकाली, आप चाहो तो अलग से निकाल लो यहाँ पे, है ना, कंफ्यूज मत हो। अगर मैं ए फिफ्टीन का वैल्यू निकालूंगा तो कितना आएगा, ए प्लस फोर्टीन डी आएगा, और डी का वैल्यू पुट कर देना विच इज फोर डी।
फोर ए, ठीक है। तो ये फिफ्टी सेवन ए आ गया और अपने को ये दे रखा है कि ये जो फिफ्टी सेवन ए है वो एक सौ दस और एक सौ बीस के बीच में है। तो आप फिफ्टी सेवन से डिवाइड कर दो, एक सौ दस डिवाइडेड बाई फिफ्टी सेवन और यहाँ पे आ जाएगा एक सौ बीस डिवाइडेड बाई फिफ्टी सेवन। अब इसका वैल्यू कितना होगा, वन पॉइंट समथिंग होगा ना, और इसका वैल्यू होगा टू पॉइंट समथिंग, यस और नो। तो ए का वैल्यू, क्योंकि आपको बोला है कि सारे के सारे टर्म्स क्या है, नेचुरल नंबर्स है, तो एक ही तो नेचुरल नंबर है इन दोनों के बीच में। भाई अपने को बोला है कि all the terms are natural number, तो बेसिकली ये जो ए है उसका वैल्यू टू होगा, बस ये आ गया अपने पास। अगर ए का वैल्यू आ गया तो डी का वैल्यू, यहाँ पे ए का वैल्यू टू पुट कर दो तो डी का वैल्यू एट आ गया, ठीक है। तो फर्स्ट टर्म आ गया, कॉमन डिफरेंस आ गया, तो अगर ये आ गया तो सब निकल जाएगा, ठीक है। निकालना क्या है, sum of the first ten terms निकालना है, तो एस टेन निकालो फटाफट, S ten, so that is ten by two, two A plus nine D आ जाएगा। अब सारी वैल्यू पुट कर दो, ये हो गया फाइव, टू इंटू ए का वैल्यू कितना निकाला टू, और डी का वैल्यू एट निकाला हमने, ठीक है। तो बस put putting and getting the answer, ठीक है। तो ultimately this is coming out to be five into seventy six, तो ये हो गया थर्टी और थ्री एट्टी हो गया ये, ठीक है। Three eighty is your final answer which is option B. तो चमक गया कि नहीं, क्या आप मतलब फटाफट कर पा रहे हो? तो इस तरीके के सवाल आएंगे कैलकुलेशन करने के लिए, बस पेन रुकना नहीं चाहिए, मतलब एकदम पेन से आग निकलती रहनी चाहिए, <laughs> ठीक है। फटाफट पेन चलता रहना चाहिए और कोई कैलकुलेशन मिस्टेक नहीं होनी चाहिए, तभी आपका टाइम बचेगा। अदरवाइज यही सवाल आप करोगे दो तीन बार, पहली बार में गलत करोगे, दूसरी बार में और गलत करोगे, तीसरी बार में छोड़ ही दोगे। तो ये सब नहीं करना है, है ना, बस थोड़ा चालाकी से करो। चलो और आगे बढ़ते हैं। अब देखो एक और टाइप के, मतलब ये थोड़ा स्पेशल टाइप के सवाल है। यहाँ पे देखो ये डायरेक्टली एपी नहीं है, क्या ये एपी है? क्योंकि थ्री के बाद फोर आ रहा है, फोर के बाद एट आ रहा है, तो इसमें प्लस वन करना पड़ेगा, यहाँ पे प्लस फोर करना पड़ेगा, फिर से प्लस वन करना पड़ेगा, फिर से प्लस फोर करना पड़ेगा। तो ये बेसिकली एपी नहीं है, लेकिन कैसे करें इसको, कैसे करेंगे? मान लो कि मुझे ये वाला समेशन निकालना है, ये डायरेक्टली तो एपी नहीं है। अब इसमें जो जनरली आप लोगों के दिमाग में आएगा ना, इस तरीके के सवाल में क्या आएगा बताओ, आप खुद ही सोच के बताओ। अगर मान लो ये सवाल आ गया, राइट, यहाँ पे लिखा हुआ है three plus four plus eight plus nine, आपको ये तो दिख गया होगा कि दो कॉन्जिक्यूटिव है, राइट, थर्टीन फोर्टीन है, फिर एटीन नाइनटीन है, ऐसे दो दो करके आ रहे, यस और नो, और ऐसे करते करते फोर्टी टर्म्स का जो सम है वो अपने को निकालना है। तो ये समेशन निकालना है। तो ये आपको दिख गया होगा कि ये दोनों ऑल्टरनेट है, three four eight nine thirteen fourteen eighteen nineteen. अब इसमें दो अप्रोच हो सकता है, ठीक है। एक अप्रोच ये हो सकता है कि सर आप बोलोगे सर एक काम करो, आ, आप यहाँ पे दो अलग अलग एपी बना लो, दो अलग अलग एपी बना सकते हैं ना। जैसे मैं इसको रीअरेंज कर सकता हूँ, मैं ऐसे लिखूंगा थ्री, थ्री के बाद सीधा मैं लिखूंगा एट, एट के बाद सीधा मैं लिखूंगा थर्टीन, थर्टीन के बाद एटीन। तो अब ये एपी बन गया। देखो पांच पांच का डिफरेंस है ना, पांच फिर पांच फिर पांच, समझ गए। तो ये एक एपी बन गया और ये दूसरा एपी बन जाएगा फोर नाइन फोर्टीन नाइनटीन। लेकिन ये बकवास मेथड है, ये मत करना, <laughs> ठीक है। यही तो मैं आपको सिखाना चाह रहा हूँ कि ऐसा मत किया करो। जब भी ऐसे सवाल आते हैं ना कि दो एपी आपको दिख रही है, एक एपी नहीं है, एक एपी के अंदर आपको दो अलग अलग एपी दिख रही है, तो आपको दो एपी वाले मेथड से नहीं करना चाहिए। क्यों नहीं करना चाहिए? क्योंकि दो एपी में दो बार फॉर्मूला लगाओगे, डबल डबल कैलकुलेशन करोगे, बेकार मेथड होता है ये। ऐसे मत किया करो। हालांकि आंसर उससे भी आ जाएगा, मतलब मना नहीं कर रहा हूं, आंसर तो आ ही जाएगा, बट आंसर निकालना ऑब्जेक्टिव नहीं है। ऑब्जेक्टिव ये है जल्दी आंसर निकालना, <laughs> ठीक है। तो इसमें क्या किया करो, इन दोनों को ऐड ही कर दिया करो, क्लब कर दिया करो, तो वो एक एपी में कन्वर्ट कर जाएगा। देखो इसका बेटर अप्रोच ये है कि आप ऐड कर दो, ये सेवन हो जाएगा, इन दोनों को ऐड कर दो सेवनटीन हो गया, इन दोनों को ऐड कर दो ट्वेंटी सेवन हो गया, ये थर्टी सेवन हो गया, और ऐसी कितनी टर्म्स आएगी, ट्वेंटी टर्म्स आएगी ना, आधी हो जाएगी, क्योंकि हमने दो दो को एक में क्लब कर दिया। भाई ये दोनों एक बन गए ना, ये दोनों एक बन गए, तो टोटल फोर्टी टर्म्स थे, लेकिन दो दो कंबाइन हो गए, तो अभी ये वाली जो एपी है इसमें ट्वेंटी टर्म्स आधी नंबर ऑफ टर्म्स आएगी, क्योंकि एक इंसान के अंदर दो इंसान है बेसिकली अभी, <laughs> ठीक है। तो बस अब ये डायरेक्ट एपी बन गई जिसमें ट्वेंटी टर्म्स है, तो बस सम निकाल दो, twenty by two, two A है ना, two A plus N minus one मतलब नाइनटीन इंटू कॉमन डिफरेंस है टेन का, तो ये आ गया सीधा सीधा आंसर, ठीक है। तो बस यहां से आंसर कितना आ जाएगा, ये हो गया टेन, ये फोर्टीन प्लस वन नाइनटी आ गया, मतलब अल्टीमेटली ये आ गया टू जीरो फोर जीरो आ गया। और आपको क्वेश्चन में बोला था कि जो समेशन है वो इसके बराबर है, वन जीरो टू एम के बराबर है, वन जीरो टू एम। तो यहां से एम का वैल्यू आ जाएगा two zero four zero divided by one zero two, मतलब कितना ट्वेंटी आ जाएगा। आप कैंसिलेशन कर लो, ट्वेंटी दिख गया, तो फाइनल आंसर इज एम का वैल्यू ट्वेंटी आएगा। सिंपल ना। तो इसमें बस एनवी टिप यही है कि दो एपी मत बनाओ, एक ही बनाओ। <laughs> दो बार फॉर्मूला कौन लगाएगा यार, इतना टाइम नहीं होता है। तो अगर दो एपी दिखे क्लब कर लिया करो, नंबर ऑफ टर्म्स आधे कर दिया करो, that is a better approach, ठीक है, समझ गए। तो ये बेसिकली डायरेक्टली एपी नहीं है, बट कुछ जुगाड़ करके हम एक एपी बना सकते हैं, राइट। और आगे बढ़ते हैं। हाँ, इस तरीके के सवाल भी बहुत आते हैं, इसके ऊपर मैंने एक डेडिकेटेड वीडियो भी रिसेंटली बनाया था, तो अगर किसी ने नहीं देखा है तो डेफिनेटली आपको देखना चाहिए, ठीक है। मोस्ट इंपॉर्टेंट है, आजकल इस तरीके के सवाल बहुत आ रहे हैं, मतलब नंबर ऑफ कॉमन टर्म्स वाले। आपको दो एपी या कभी-कभी तो तीन तीन एपी भी पकड़ा देंगे, तीन तीन एपी आपको गिवन है और फिर बोलेंगे कि कॉमन टर्म्स निकालो, उनका सम निकालो या नंबर ऑफ टर्म्स निकालो, है ना, नंबर ऑफ कॉमन टर्म्स या sum of the common terms, ये दो तरीके के सवाल यहाँ पे आपको देखने को मिलते हैं। तो इसमें कॉन्सेप्ट क्या होता है, जैसे मान लो एक ये ग्रीन वाला एपी गिवन है फाइव नाइन थर्टीन सेवनटीन ऐसे करते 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 टिल टू वन सेवन, ठीक है। और दूसरा अपने को ये येलो वाला एपी गिवन है थ्री नाइन फिफ्टीन ट्वेंटी वन ऐसे करते करते थ्री ट्वेंटी वन। तो ये दो एपी गिवन है, ये पहला एपी गिवन है, this is AP one and this is AP two. दो अलग अलग एपी गिवन है और ये जो दो अलग अलग एपी है उसमें अपने को फिगर आउट करना है कि कॉमन टर्म्स कितने हैं, है ना। तो यहाँ पे हम लिखेंगे कॉमन टर्म्स, सीटी, सीटी मतलब कॉमन टर्म्स। तो पहला कॉमन टर्म आपको ऑब्जर्वेशन से देखना होता है, ठीक है, इसका कोई और कोई मेथड नहीं है। आपको पहला टर्म कैसे देखना पड़ेगा, ऑब्जर्वेशन से, मतलब पहला कॉमन टर्म आप देख लो कि क्या आ रहा है। तो यहाँ पे नाइन है, इसके पास भी नाइन है, तो पहला कॉमन टर्म क्या हो गया, नाइन हो गया। तो हमेशा ये याद रखो, राइट, फर्स्ट कॉमन टर्म आपको ऑब्जर्वेशन से देखना होता है। फिर कॉमन डिफरेंस, ये जो कॉमन टर्म्स आएंगे ना वो भी एपी में आएंगे, पहली बात तो ये, ठीक है। यहाँ पे जो कॉमन टर्म्स आएंगे, बहुत सारे कॉमन टर्म्स आएंगे, जैसे नाइन है दोनों के पास, और भी बहुत सारे नंबर्स आगे आएंगे जो दोनों के पास होंगे। कॉमन टर्म्स इन्हीं को बोलते हैं ना, जैसे नाइन इधर भी है इधर भी है, तो कॉमन है दोनों के पास है, ठीक है। तो और भी बहुत सारे आएंगे, लेकिन ये जो कॉमन टर्म्स की जो पूरी सीक्वेंस आएगी ना वो एपी आती है हमेशा, always it will be AP, AP आती है। और इस एपी का अगर आपको कॉमन डिफरेंस निकालना है तो उसका डायरेक्ट शॉर्टकट होता है कि इन दोनों के कॉमन डिफरेंस का एलसीएम ले लो। जैसे इसका कॉमन डिफरेंस कितना है, यहां से यहां जाना है तो आपको फोर ऐड करना पड़ेगा ना, और यहां से यहां जाना है तो आपको सिक्स ऐड करना पड़ेगा। तो इन दोनों के कॉमन डिफरेंस का एलसीएम ले लो तो इसका कॉमन डिफरेंस आ जाएगा। तो इसका जो कॉमन डिफरेंस होगा that will be the LCM of the common difference of, ये डायरेक्ट कॉन्सेप्ट होता है कि भाई दो एपी है और आपको कॉमन टर्म वाली जो एपी है उसका कॉमन डिफरेंस चाहिए, तो इन दोनों एपी के जो कॉमन डिफरेंसेस है उनका एलसीएम ले लो, तो डायरेक्ट एलसीएम आ जाएगा बारह, ठीक है। तो इसका कॉमन डिफरेंस हो गया बारह, तो अगला टर्म आपका आ जाएगा नाइन प्लस ट्वेल्व और इसी तरह से आता जाएगा, राइट। आप प्लस ट्वेल्व करते जाओ, इसमें प्लस ट्वेल्व करो, फिर से प्लस ट्वेल्व करो, तो इस तरह से आता जाएगा, मतलब सारे टर्म्स आपको मिल जाएंगे। यस और नो, ये कितना आ जाएगा, ट्वेंटी वन आ जाएगा। बेसिकली दोनों के पास ट्वेंटी वन भी होगा, इसको आप सिंप्लीफाई करके लिख सकते हो। अगला टर्म फिर से बारह ऐड कर दो, थर्टी थ्री आ जाएगा। अगला टर्म इसी तरह से आप निकाल सकते हो। और इसमें लास्ट टर्म कौन सा आएगा बताओ, इसका लास्ट टर्म अगर मुझे निकालना है तो यहाँ पे एक कॉन्सेप्ट ये लगता है कि जो लास्ट कॉमन टर्म है ना, वो इन दोनों में से जो भी छोटा है उससे भी छोटा होगा। लास्ट कॉमन टर्म इन दोनों में से छोटा कौन है? इन दोनों में से छोटा है ये वाला 217, छोटा है ना, ये बड़ा नंबर है, ये छोटा नंबर है, तो इन दोनों में से जो भी छोटा है उससे भी छोटा होता है ए एन, क्योंकि जो लास्ट कॉमन टर्म आएगा वो 217 या 217 से कम ही आएगा ना। क्या कभी भी 218, 218 कभी भी कॉमन टर्म हो सकता है क्या? 218 इसके पास होगा ही नहीं ना, ये तो 217 पे खत्म हो गई एपी। भाई लास्ट टर्म इसका 217 है तो 218 कैसे हो जाएगा कॉमन? नहीं होगा ना। तो जो भी लास्ट कॉमन टर्म आएगा वो या तो 217 आएगा या 217 से कम ही आएगा, less than equal to. Less than equal to इसलिए क्योंकि या तो 217 हो सकता है इसके पास है, हो सकता है यहाँ पे कहीं पे बीच में 217 आ जाए। तो लास्ट कॉमन टर्म जो होता है वो इन दोनों में से जो भी छोटा है उससे भी छोटा होता है। तो बस ये फॉर्मूला लगा के आपको नंबर ऑफ टर्म्स कैलकुलेट करने होते हैं। अब देखो ए एन क्या आएगा, तो A plus N minus one D, तो फर्स्ट टर्म 9 है और एन माइनस वन और कॉमन डिफरेंस कितना है, 12 का है। बस यहां से आप कैलकुलेट कर लो कि एन का वैल्यू कितना आएगा। अगेन कैलकुलेशन आपको करनी पड़ेगी, तो ये कितना हो जाएगा, आ, ये हो जाएगा 208 हो जाएगा ना, 208 डिवाइडेड बाई 12 कर, इसको फर्दर सॉल्व करो तो n minus one is less than equal to 208 divided by 12, तो कितना आएगा ये, ये 1 और 7, 17 पॉइंट समथिंग आ रहा है ये, तो 1 को उधर भेज देना तो n आ जाएगा less than equal to 18 point something आ रहा है, मतलब n का वैल्यू 18 आ जाएगा। यस और नो, 18 पॉइंट समथिंग से कम, और n तो बेसिकली इंटीजर ही है ना, n तो नंबर ऑफ टर्म्स है, आधा टर्म कैसे हो सकता है, ठीक है। तो n का जो भी वैल्यू होगा वो एक इंटीजर ही होगा, तो इसीलिए 18 इज द आंसर. मतलब दोनों जो एपी है उसमें टोटल कितने कॉमन टर्म्स होंगे, 18 कॉमन टर्म्स होंगे। ये वाली जो एपी है और ये वाली जो एपी है, ग्रीन वाली और येलो वाली, इन दोनों में 18 टर्म्स है जो कॉमन है, और ये 18 के 18 टर्म्स आप चाहो तो लिख भी सकते हो, और चाहो तो उनका सम भी निकाल सकते हो, सम ऑफ 18 टर्म्स ऑफ एपी लगा दो अगर आपको सम पूछा है। यहाँ पे तो खैर नंबर ऑफ टर्म्स पूछे थे, बट अगर सम ऑफ टर्म्स पूछा होता तो एस एटीन का फॉर्मूला लगा दो इस वाली एपी पे, ठीक है। तो वो सम भी निकाल सकते हैं, कोई बड़ी बात नहीं है। ये कॉन्सेप्ट कितने लोगों को क्लियर हो गया? ये कॉन्सेप्ट क्लियर होना बहुत जरूरी है, ठीक है। जरूरी इसलिए क्योंकि इस तरीके के सवाल आएंगे, राइट। तो प्रैक्टिस अच्छे से करना इस तरीके के सवालों की। और आगे बढ़ते हैं, ठीक है।
हाँ, अब आता है जीपी पे। तो जीपी में क्या करते हैं, जैसे एपी में ऐड करते हैं ना, हर बार एक कांस्टेंट नंबर ऐड करते हैं, वैसे ही जीपी में हर बार एक कांस्टेंट नंबर मल्टीप्लाई करते हैं। जैसे फर्स्ट टर्म अगर ए है तो अगला हो जाएगा ए आर, आर से मल्टीप्लाई कर दिया, फिर अगला टर्म हो जाएगा ए आर स्क्वायर, फिर से आर से मल्टीप्लाई कर दिया, इसमें आर से मल्टीप्लाई किया, फिर से आर से मल्टीप्लाई किया, फिर से आर से मल्टीप्लाई किया, और ऐसे ही करते गए। ये आपका फर्स्ट टर्म है, ये सेकेंड टर्म है, ये थर्ड टर्म है, ये फोर्थ टर्म है। तो एनथ टर्म क्या आएगा बताओ, आप खुद ही बता दो। अगेन कितने लोगों को पैटर्न दिख गया? पैटर्न दिख गया होगा ना। पैटर्न ये है कि भाई अगर इधर टू है तो आर की पावर वन है, मतलब आर की पावर एक कम है। थर्ड टर्म में देखोगे तो ए आर की पावर टू है, तो थ्री में टू है, फोर में थ्री है, टू में वन है, तो इसका मतलब यहां पे आएगा ए इंटू आर की पावर कितनी आएगी, एन माइनस वन। तो इसीलिए जीपी में एनथ टर्म का फॉर्मूला क्या निकल के आता है, ये निकल के आता है ए आर की पावर एन माइनस वन। यहाँ पे ए क्या है, A is the first term. What is A? A is the first term and what is R? R is the common ratio. जैसे वहां पे कॉमन डिफरेंस बोलते हैं ना, यहाँ पे कॉमन रेशियो बोलते हैं, क्योंकि जीपी के केस में किसी भी दो कॉन्जिक्यूटिव टर्म्स का रेशियो कांस्टेंट होता है। मतलब T two by T one कर लो, या T three by T two कर लो, या T four by T three कर लो, कोई भी दो कॉन्जिक्यूटिव टर्म्स ले लो और उनका जो रेशियो होगा ना वो हमेशा आर ही आएगा, इसीलिए इसका नाम रखा गया common ratio, it is constant. ठीक है, तो ये क्लियर है, ये क्लियर है। और जीपी का एनथ टर्म, जैसे आपको जीपी में कोई पूछेगा कि फिफ्थ टर्म बताओ तो ए आर की पावर फोर, अगर कोई पूछेगा ट्वेंटियथ टर्म बताओ तो ए आर की पावर नाइनटीन। तो बहुत सिंपल होता है, बस एक पावर कम कर दो, बस एक नंबर कम कर दो, कोई भी अगर आपको टर्म चाहिए मिल जाएगा। और सम का क्या फॉर्मूला होता है, एस एन का फॉर्मूला क्या होता है जीपी के केस में? तो जीपी में सम का फॉर्मूला ये होता है ए इंटू आर की power n minus one upon r minus one. ये वाला भी यूज कर सकते हो, और अगर ये पसंद नहीं है तो ये वाला भी यूज कर सकते हो, दोनों सेम ही है, मतलब दोनों में कोई अंतर नहीं है, बोथ आर एग्जैक्टली सेम, है ना। ये वाला यूज करो या ये वाला यूज करो। ऊपर अगर आर की पावर एन माइनस वन है तो नीचे भी आर माइनस वन आएगा, और अगर ऊपर वन माइनस आर की पावर एन है तो नीचे भी वन माइनस आर आएगा। ठीक है, तो ये फॉर्मूला भी आपको याद रखना है अगेन, है ना, मोस्ट इंपॉर्टेंट फॉर्मूला जीपी के अंदर, sum of the first n terms of GP. Derivation वगैरह में मैं नहीं जा रहा हूं क्योंकि अगेन लास्ट मिनट पे ये सब डेरिवेशन आपको बिल्कुल काम का नहीं है। ठीक है, तो डेफिनेटली आपको फॉर्मूला याद होने चाहिए और सवाल की प्रैक्टिस आपको करनी चाहिए, इसमें डेरिवेशन में मत पढ़ना, बिल्कुल भी इंपॉर्टेंट नहीं है। और एस इन्फिनिटी का भी एक फॉर्मूला होता है, मतलब जीपी के अंदर sum of the first infinite terms भी आप निकाल सकते हो। ठीक है, एस इन्फिनिटी, तो एस इन्फिनिटी आप यहां से देख सकते हो, ये वाला टर्म जीरो हो जाता है बेसिकली, इनफाइनाइट टर्म्स की जब बात करोगे ना तो वो जीरो हो जाता है।
तो फॉर्मूला क्या बन जाएगा? फॉर्मूला बन जाएगा a by one minus r, a by one minus r. लेकिन ये फॉर्मूला वैलिड तभी होता है जब आर का वैल्यू, या ऐसा बोल सकते हो कि मॉड आर का वैल्यू लेस देन वन होना चाहिए, मतलब आर का वैल्यू माइनस वन और वन के बीच में होना चाहिए, then only this formula is applicable. तो sum of infinite terms of GP is a by one minus r. This formula is only applicable if mod r is less than one. अगर mod r equal to one है या ग्रेटर देन वन है तो नहीं लगा सकते, फिर उसमें एस इन्फिनिटी नॉट डिफाइंड आपको बोलना पड़ेगा, डिफाइंड ही नहीं है, ठीक है। ये वाला फॉर्मूला तभी एप्लीकेबल है जब mod r less than one है, और ये वाला फॉर्मूला हर जगह एप्लीकेबल है, इसके ऊपर कोई टर्म्स एंड कंडीशंस नहीं है, ये वाला और ये वाला तो सेम ही है, ठीक है। तो समझ गए, ये तीन फॉर्मूलाज आपके लिए काम के हैं, nth term, sum of terms और sum of infinite terms of a GP. ये क्लियर है क्या? A by one minus r, बिल्कुल सही बात है, ठीक है। चलो जीपी की प्रॉपर्टीज देख लो एक बार। जीपी में अगेन वैसी ही प्रॉपर्टीज है जैसी एपी में है। तो जीपी की प्रॉपर्टीज क्या क्या हो जाएगी? जैसे एपी में हमने पढ़ा था कि अगर कोई एपी है उसमें आप ऐड करो, सब्ट्रैक्ट करो, मल्टीप्लाई करो, डिवाइड करो, कुछ भी करो, एपी रहेगा। लेकिन यहाँ पे खाली आप मल्टीप्लाई डिवाइड कर सकते हो, क्योंकि मल्टीप्लाई कर करके जीपी बनती है ना। तो जीपी में आप हर एक टर्म में कुछ मल्टीप्लाई कर दोगे या डिवाइड कर दोगे बाय अ कांस्टेंट, तो वो जीपी ही रहेगा। लेकिन यहाँ पे ऐड सब्ट्रैक्ट करना अलाउड नहीं है, मल्टीप्लाई डिवाइड करो, कोई टेंशन नहीं है, ठीक है। अच्छा, रेस टू द पावर भी कर सकते हो। जैसे कोई जीपी है, right, A, A R, A R square, और इस तरीके की एक जीपी है। अगर हर एक टर्म की पावर मैंने थ्री कर दी, raise to the power three कर दिया, तो ये जो नया आएगा ये भी तो जीपी आएगा ना। आप देखो ये पहला टर्म है, ये दूसरा टर्म है, ये तीसरा टर्म है। आप करो T two by T one और T three by T two, तो सेम ही तो आ रहा है। इसका मतलब अगर कोई भी एक जीपी आपके पास है और उसमें आप raise to the power something कर दो तो भी वो जीपी ही रहेगा, ठीक है। इवन फ्रैक्शनल पावर भी कर सकते हो, अगर आपने raise to the power three by four कर दिया सब में तो भी चलेगा, तो भी ये जीपी है। आप फ्रैक्शनल पावर भी कर सकते हो, हर एक टर्म का करना है लेकिन, और सेम पावर करना है। ऐसा नहीं कि एक की पावर मैंने थ्री बाई फोर कर दिया, दूसरे की पावर मैं फाइव बाई फोर कर रहा हूँ, तो फिर वो जीपी नहीं रहेगा। आपको सेम पावर करना है हर एक टर्म के ऊपर, देन जो नया सीक्वेंस आएगा वो भी जीपी होगा। फाइन। अच्छा, अगर जीपी में आपको तीन टर्म्स अज्यूम करने हैं तो कैसे करोगे? ऐसे करोगे, ए बाई आर, ए और ए आर, मतलब सिमेट्रिकली आपको अज्यूम करना है, सो that कोई टेंशन नहीं होगा। बट अगेन यहाँ पे ध्यान रखना कि अगर आपको ऐसा अज्यूम करना है तो कर लो, but then now the first term is not a, a is actually the second term. Now first term is a by r, तो जब भी फॉर्मूले लगाओ गलत वैल्यू सब्सटीट्यूट ना करो, यही गलती हो जाती है, है ना। ये वाली जो प्रॉपर्टी है वो तभी थोड़ी खतरनाक है, तभी इसके ऊपर सवाल भी बनते हैं। तो आप ऐसे अज्यूम कर लिया करो, लेकिन एक बात का ध्यान रखा करो कि A by R is the first term, not A. तो जब भी आप फॉर्मूले लगाओगे तो first term is A by R. जो भी आपके ये फॉर्मूलेस थे ना, यहाँ पे ए फर्स्ट टर्म होता है, बट यहाँ पे ए सेकेंड टर्म है। <laughs> तो मिक्सअप मत कर देना, है ना। ये मिक्सअप करोगे तो गलत आंसर आएंगे ही ऑब्वियसली। <laughs> और जीपी में अगली वाली प्रॉपर्टी क्या है कि इसमें मल्टीप्लीकेशन कांस्टेंट होता है। जैसे एपी में सम कांस्टेंट होता है ना, first term plus last term, second second last, third third last, जो जो इक्विडिस्टेंट वाले टर्म्स होते हैं उनका सम कांस्टेंट होता है एपी में, लेकिन जीपी में प्रोडक्ट कांस्टेंट होता है, ठीक है। First term multiplied by last term, second term second last term का प्रोडक्ट, थर्ड और थर्ड लास्ट का प्रोडक्ट, ये सब कांस्टेंट आएगा। Multiplication of equidistant terms are constant. And GP में B square equal to A C, ये तो खैर सबको पता ही है। जो बीच वाला टर्म होता है उसका square is the product of the first and the last, ठीक है। B square is equal to इन दोनों का मल्टीप्लीकेशन। ये कहां से आया? तो ये वहीं से आया ना, कॉमन रेशियो कॉमन है, T two by T one is equal to T three by T two, तो यहीं से आया। इसको क्रॉस मल्टीप्लाई कर दो, T two by T one है और T three by T two है, क्रॉस मल्टीप्लाई करोगे तो B square equal to A C आ जाएगा। तो ये सब बेसिक बेसिक प्रॉपर्टी है जीपी की। अब आगे बढ़ते हैं, ठीक है। जीपी में आजकल किस तरीके के सवाल आ रहे हैं वो भी हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे। अच्छा, जीपी में ये सब तो ठीक है, मतलब ये सब तो आपको कोई भी पढ़ाएगा। एक और चीज मैं आपको बताता हूँ जो थोड़ा सा ना मतलब इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो मैं आपको पहले बता देता हूँ। जीपी में जैसे मान लो ये first term, second term, third term, fourth term, fifth term, sixth term, ठीक है, ऐसे लिख देते हैं। ये ए वन, ये ए टू, ये ए थ्री, ये ए फोर, या ए वन ए टू के टर्म्स में नहीं, आप सीधा ए आर के टर्म्स में ही लिख देते हैं। तो फर्स्ट टर्म क्या होता है ए, सेकेंड टर्म होता है ए आर, ये होता है ए आर स्क्वायर, ये होता है A R cube, A R की पावर फोर, ए आर की पावर फाइव, ठीक है। ये होते हैं फर्स्ट सिक्स टर्म्स मैंने यहाँ पे लिख दिए। अब ध्यान से सुनना, मैं आपको एक थोड़ा अलग टाइप का कॉन्सेप्ट है लेकिन आपको मजा आ जाएगा, मतलब ये पढ़ लोगे ना तो इससे आपके क्वेश्चन थोड़े फास्ट बनेंगे, ठीक है, थोड़े से फास्ट तो बनेंगे ही। स्पेशली ये वाले सवाल जिसमें मतलब आपको खाली ई वन वाले टर्म्स ही पूछे है। देखो इसमें कोई भी ऑड वाला टर्म पूछा है क्या? सेकेंड टर्म आपको निकालना है, फोर्थ टर्म आपको निकालना है और सिक्स्थ टर्म आपको निकालना है, है ना। अगला सवाल भी अगर आप देखोगे तो सिक्स्थ टर्म निकालना है, एट्थ टर्म निकालना है, टेंथ टर्म निकालना है। तो इस तरीके के सवाल जीपी में आजकल बहुत आ रहे हैं। तो इसका शॉर्टकट क्या है? इसका शॉर्टकट आप ऐसे समझ सकते हो, समझने की कोशिश करना तभी ये चमकेगा। तो बेसिकली अगर मुझे किसी भी एक टर्म को पकड़ लो, जैसे मान लो मैं यहां पे खड़ा हूं, मुझे यहाँ से सीधा इधर जाना है, मुझे ये बीच वाला टर्म नहीं चाहिए, मुझे ये वाला टर्म गिवन है, सेकंड टर्म गिवन है, और सीधा मुझे फोर्थ वाला टर्म चाहिए। तो सेकेंड टर्म के अंदर ये ए टू है, राइट, सेकेंड टर्म के अंदर सीधा आर स्क्वायर से मल्टीप्लाई कर दिया करो तो आपको ये वाला टर्म मिल जाएगा। अगर ये वाला टर्म मिल गया उसमें फिर से सीधा आर स्क्वायर से मल्टीप्लाई कर दिया करो तो सीधा ये वाला टर्म मिल जाएगा। ये चमका, तो आपको बीच वाला टर्म निकालने की जरूरत नहीं पड़ेगी क्योंकि आपको वो पूछा भी नहीं होगा। तो आप क्या कर सकते हो, अगर आपको सेकंड से सीधा फोर्थ वाले पे जंप करना है ना, just multiply by R square. Fourth से सीधा सिक्स्थ पे जंप करना है, सीधा मल्टीप्लाई बाय आर स्क्वायर. और अगर उल्टा आना है, मान लो कि ये वाला टर्म आपको गिवन है और ये वाला निकालना है, सिक्स्थ टर्म गिवन है और फोर्थ टर्म निकालना है, तो आप डिवाइड कर दो आर स्क्वायर से। इधर से इधर आना है then just divide by R square, इधर से वापस इधर आना है then just divide by R square. समझ गया ना, मतलब आर स्क्वायर का जंप आपको लेना पड़ेगा। यस, अब देखो इस कॉन्सेप्ट को हम कैसे यूज कर सकते हैं। तो जैसे फॉर एग्जांपल ये है A one A two A three, ये आपको बोला है कि जीपी में है। उसके बाद ये बोल रहा है कि इंक्रीजिंग पॉजिटिव नंबर है सारे के सारे, ठीक है, तो वो भी कोई टेंशन नहीं है। Sixth and the eighth term का जो सम है, है ना, सम ऑफ, तो sum of sixth term and eighth term ये आपको गिवन है कि ये टू है, तो एक इक्वेशन ये गिवन है, है ना, जीपी में सिक्स्थ टर्म और एट्थ टर्म का सम गिवन है, और दूसरी इक्वेशन ये गिवन है कि product of the third and the fifth term, तो दूसरी equation is the product of third and the fifth term is one by nine. तो ये दो इक्वेशन आपको गिवन है और ए और आर का वैल्यू आपको निकालना है, जाहिर सी बात है, लेकिन कैलकुलेशन थोड़ी फास्ट करनी है मुझे, तो कैसे करेंगे, ये हो जाएगा ए आर की पावर फाइव, ये ए आर की power seven, this is equal to two given है। ये हो जाएगा A R square multiplied by A R की power four, this is one by nine, ठीक है। तो ये तो बन गया ए स्क्वायर आर की power six is equal to one by nine. अब दोनों तरफ रूट ले लो, दोनों तरफ रूट ले लोगे तो ए आर क्यूब ये आ गया वन बाई थ्री आ गया, ठीक है, तो ये चमक गया। और ए आर क्यूब क्या होता है, ए आर क्यूब होता है फोर्थ टर्म, मतलब बेसिकली आपको फोर्थ टर्म मिल गया सीधा ही, यहां से सीधा फोर्थ टर्म आ गया, ठीक है। अब यहां पे देखो, यहां पे आप क्या करो, ए आर क्यूब कॉमन ले लो क्योंकि उसका वैल्यू मुझे पता चल गया है, तो ए आर क्यूब ले लो कॉमन, तो बचेगा आर स्क्वायर प्लस आर की पावर फोर बचेगा, इसका वैल्यू टू गिवन है, यस और नो, मैंने ए आर क्यूब कॉमन ले लिया और ए आर क्यूब का वैल्यू यहाँ पे प्लग इन कर दो, तो ए आर क्यूब का वैल्यू है वन बाई थ्री, ये है वन बाई थ्री, ठीक है। अब ये थ्री उधर जाएगा ना, आर स्क्वायर प्लस आर की पावर फोर इक्वल टू सिक्स हो जाएगा, तो ये तो क्वाड्रेटिक आ गया, आर की power four plus R square minus six equal to zero, तो R square plus three and r square minus two equal to zero. तो यहाँ से आर स्क्वायर का वैल्यू ऑब्वियसली टू ही आएगा, माइनस थ्री तो पॉसिबल है नहीं क्योंकि स्क्वायर है, ठीक है। तो ये तो जीरो होगा नहीं, इसी को जीरो होना पड़ेगा। तो आर स्क्वायर का वैल्यू आ गया। अब जैसे ही आर स्क्वायर का वैल्यू आता है ना, तो सब लोग इसमें पता ही, मतलब सब लोग इसमें इस चीज में जुट जाते हैं कि मुझे कुछ भी करके आर और ए का वैल्यू निकालना है। आप यहां से आर का वैल्यू निकालोगे पहली बात तो प्लस माइनस रूट टू, फिर आप उसको यहां पे सब्सटीट्यूट करोगे, फिर ए निकालने की कोशिश करोगे। ये सब बेकार है, ये सब बकवास मेथड है, क्योंकि आप ए निकालोगे फिर आर निकालोगे। जनरली ऐसे ही तो सिखाया जाता है राइट, कि दो इक्वेशन दो वेरिएबल, ए और आर निकाल लो, ए और आर आ गया तो फिर इसमें सब्सटीट्यूट करो, राइट। ये जो रिक्वायर्ड क्वांटिटी है ये ऐसे ही सिखाया जाता है ना कि भाई six into A two plus A four, ये आपको निकालना है और ये आपको निकालना है, ठीक है। तो जनरली सब लोग कैसे सिखाते हैं, ऐसे ही सिखाते हैं कि भाई ये ए आर है, ये ए आर क्यूब है, ये जो भी है <laughs> इसमें वैल्यू पुट करो, ए और आर का वैल्यू निकाल लो, यहाँ से दो इक्वेशन दो वेरिएबल ए और आर निकलेगा और इसमें सब्सटीट्यूट होगा। लेकिन ये बेकार मेथड है, ये सब मत किया करो, ठीक है। ये सब अपने को नहीं करना है। क्यों नहीं करना तो क्या करना फिर? तो आप सीधा ये देख लो ना, आपके पास फोर्थ टर्म तो है ही ऑलरेडी। क्या मुझे फोर्थ टर्म पता है? यस। तो आप ऐसा डायग्राम बना लिया करो, first term, second term, third, fourth, fifth, sixth, और सिक्स्थ टर्म तक ही मुझे जाना है, इसके आगे तो मुझे जाना भी नहीं है, राइट। मैं नीचे चाहो तो ऐसे लिख लो, A one, A two, A three, A four, ये ए फाइव है और ये ए सिक्स है, ठीक है। फोर्थ टर्म मेरा आ गया है वन बाई थ्री, ये वन बाई थ्री है। तो अगर मुझे सिक्स्थ वाला टर्म चाहिए तो अभी अभी तो हमने पढ़ा था ना कि आर स्क्वायर से मल्टीप्लाई कर दो और आर स्क्वायर का वैल्यू टू है, तो यहाँ पे आर स्क्वायर से मल्टीप्लाई कर दो, मतलब टू से मल्टीप्लाई कर दो, ये टू बाई थ्री आ जाएगा। और अगर आपको ये वाला टर्म चाहिए, यहां से यहां जाना है तो डिवाइड करना पड़ेगा, मतलब वन बाई थ्री को डिवाइड कर दो टू से, तो वन बाई सिक्स आ जाएगा। भाई यहां से यहां जाना है तो डिवाइड करना पड़ेगा ना, आप उल्टी डायरेक्शन में जा रहे हो, उल्टे डायरेक्शन में जाओगे तो डिवाइड बाई आर स्क्वायर, और इधर जाओगे तो मल्टीप्लाइड बाई आर स्क्वायर. तो सेकंड टर्म आ गया, फोर्थ टर्म भी आ गया और सिक्स्थ भी आ गया, तो सीधे सीधे वैल्यू सब्सटीट्यूट कर दो बस। Second term is one by six, ये फोर्थ टर्म जो है that is one by three, और यहाँ पे भी वन बाई थ्री, और ये जो भी है टू बाई थ्री, तो ये तो वन हो गया। इसको अंदर मल्टीप्लाई कर देना तो सीधा सीधा आपको दिख गया होगा कि वन प्लस टू मतलब थ्री आ जाएगा फाइनल आंसर। तो ये आसान है, राइट, मतलब this method is easier अगर आप ऐसा सोचोगे तो। तो आपको ए और आर की वैल्यूज में पढ़ना ही नहीं पड़ेगा। तो कैलकुलेशन थोड़ा मैंने सिंप्लीफाई कर दिया। <laughs> यस और नो, ये समझ में आया कि क्या टेक्निक है? Technique should be very clear, क्योंकि आपको पढ़ा तो कोई भी देगा बट सवाल सॉल्व तो नहीं होते ना। <laughs> तो सवालों में कुछ ना कुछ मतलब पता होना चाहिए, कुछ तो एनवी स्टाइल होना चाहिए, <laughs> ठीक है। इनफैक्ट अब ऐसा नहीं कि एक ही सवाल है जिसमें ये सब लगेगा, ऐसा नहीं कि एक सवाल का मैं आपको सॉल्यूशन सिखाऊंगा, ऐसा कभी नहीं होता है, ठीक है। तो यहाँ पे भी आप वही सेम चीज लगा सकते हो। जैसे यहाँ पे एक जीपी है और चार टर्म्स का मल्टीप्लीकेशन आपको गिवन है। ये देखो A one, A three, A five, A seven, तो ये क्या बन जाएगा, देखो यहाँ से ए वन होता है ए, ये होता है ए आर स्क्वायर, ये होता है ए आर की पावर फोर और ये होता है ए आर की पावर सिक्स, और इसका वैल्यू आपको गिवन है। तो एक इक्वेशन ये गिवन है, ठीक है। इसको सिंप्लीफाई करेंगे तो ए की पावर फोर आ गया, चार बार है, और आर की पावर कितना आ जाएगा, छह और चार दस और दो बारह, तो ये आ जाएगा। और वन टू नाइन सिक्स जो होता है ना, वो एक्चुअली सिक्स की पावर फोर होता है, राइट। सिक्स की पावर थ्री होता है टू वन सिक्स और सिक्स की पावर फोर होता है वन टू नाइन सिक्स, ये होता है, ठीक है। तो अब आप दोनों तरफ फोर्थ रूट ले लो, मतलब power one by four, power one by four कर दो बोथ साइड्स, इधर भी पावर वन बाई फोर और इधर भी, ताकि सिंप्लीफाई हो जाए बस, और कुछ नहीं। इधर भी वन बाई फोर, इधर भी वन बाई फोर, तो ये बन जाएगा कितना, ए आर क्यूब बन गया और वन बाई सिक्स आ गया, मतलब सीधा सीधा फोर्थ टर्म आ गया ना आपके पास। ए आर क्यूब क्या होता है, ए आर क्यूब होता है फोर्थ टर्म आ गया, और फोर्थ टर्म आ गया तो यहां पे सब्सटीट्यूट कर देना, A two plus fourth term is one by six, यही तो है, right. This is equal to seven by thirty six. तो यहां से ए टू आ जाएगा, कितना आएगा सेवन बाई थर्टी सिक्स, और वन बाई सिक्स को लिख देना सिक्स बाई थर्टी सिक्स, मतलब बेसिकली ए टू आ गया वन बाई थर्टी सिक्स आ गया ए टू। अब आपको अगेन मैं बोल रहा हूं कि ए और आर निकालने की जरूरत नहीं है अगर ई वन वाले टर्म्स पूछे हैं तो, ठीक है। तो आपको देखो first term, second term, third, fourth, fifth, six, seventh, eighth, ninth, tenth, अपने को ए टेन तक जाना ना, ये A one, A two, A three, आप चाहो तो ऐसे नामकरण कर सकते हो, हालांकि एग्जाम में ये सब करने की जरूरत नहीं है, अभी तो समझाने के लिए कर रहा हूँ ये सब, ठीक है। A eight, A nine, A ten ऐसा। अब आपके पास देखो सेकंड टर्म है वन बाई थर्टी सिक्स, ये है वन बाई थर्टी सिक्स और फोर्थ वाला टर्म है वन बाई सिक्स। तो यहां से यहां जाने के लिए आपने कितना मल्टीप्लाई किया, आपने मल्टीप्लाई किया सिक्स के साथ, मतलब आपका जो आर स्क्वायर है ना उसका वैल्यू सिक्स हो गया, सीधी सी बात, ठीक है। R square is actually six. तो अगर आपको ये वाला टर्म चाहिए तो फिर से सिक्स से मल्टीप्लाई कर दो, मतलब ये वन आ जाएगा। फिर से सिक्स से मल्टीप्लाई कर दो तो ये सिक्स आ जाएगा, और फिर से सिक्स से मल्टीप्लाई कर दो ये थर्टी सिक्स आ जाएगा। और आपको क्वेश्चन में यही पूछा है, A six plus A eight plus A ten, ये पूछा गया है, है ना, ये आपको क्वेश्चन में पूछ रहा है। तो ए सिक्स का वैल्यू वन है, ये सिक्स है और ये थर्टी सिक्स है। तो बस बता दो one plus six plus thirty six, तो कितना आ जाएगा, फोर्टी थ्री आ जाएगा। Finally the answer is option C.
ठीक है। तो ए और आर की वैल्यू में मत पड़ो, आप स्मॉल ए निकालोगे, आर निकालोगे, और क्योंकि आर स्क्वायर का वैल्यू सिक्स आ रहा है तो आर का वैल्यू भी रूट सिक्स आएगा, जो कि कॉम्प्लिकेटेड वैल्यू है। अगर आर का वैल्यू ये आएगा तो ए का वैल्यू भी कुछ ऐसा इरेशनल टाइप का आ रहा होगा। फिर आप यहाँ पे वैल्यू सब्सटीट्यूट करोगे, ये सब करोगे, वो सब बेकार तरीके है, <laughs> ठीक है, वो सब नहीं करना है। आगे बढ़ते हैं। अब अब देखो कुछ आ, सवाल आपको यहाँ पे ऐसे मिलेंगे जो डायरेक्टली जीपी नहीं है, बट उसमें कुछ ना कुछ जुगाड़ लगाना पड़ेगा तो वो जीपी में कन्वर्ट हो जाएगा, ठीक है। तो इसको बोलते हैं sequences which are convertible to GP, जो डायरेक्टली जीपी नहीं है बट वो जीपी में कन्वर्ट हो जाएगा, तो इसको बोलते हैं सीक्वेंसेस कन्वर्टेबल टू जीपी, ठीक है। अब इसमें बहुत सारे टाइप के सवाल आते हैं, तो एक तो ये नाइन वाले सवाल बहुत आते हैं कि nine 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 nine, ऐसे चार बार, तीन बार, दो बार, एक बार। तो इस तरीके ये डायरेक्टली जीपी तो नहीं है, राइट। आप अगर T two by T one करोगे और T three by T two करोगे तो common ratio is not common, तो क्या ये जीपी है? ये जीपी नहीं है, बट कुछ ना कुछ जुगाड़ लगाना पड़ेगा और इसको जीपी में कन्वर्ट करना पड़ेगा। तो हमेशा ध्यान रखना जब भी ऐसे नाइन वाले सवाल आते हैं ना, तो उसमें जुगाड़ क्या होता है? उसमें जुगाड़ यही होता है कि आप नाइन को लिख दिया करो टेन माइनस वन, है ना। इसको तुरंत आप लिख दो टेन माइनस वन, इसको लिख दो टेन स्क्वायर माइनस वन, इसको लिख दो टेन क्यूब माइनस वन। चमक गया ना? अब आपको मेरे ख्याल से ऑटोमेटिकली चमक गया। अगला वाला जो है वो टेन की पावर फोर माइनस वन, अब जीपी बन जाएगा ना। इसी तरीके से मान लो n number of terms are there, तो अब इन सबको क्लब कर लो, ये टेन की पावर वन, टेन की पावर टू, टेन की पावर थ्री, इन सबको क्लब कर लेंगे, नंबर ऑफ टर्म्स एन होंगे, और फिर ये one plus one plus one ऐसा भी एन नंबर ऑफ टाइम्स आ जाएगा, ठीक है। ये भी एन नंबर ऑफ टाइम्स आपका है। तो बस यहाँ पे जीपी का फॉर्मूला, अब ये जीपी में कन्वर्ट हो गया, और ये one plus one plus one ये ऐसा एन नंबर ऑफ टाइम्स है, तो ये तो एन आ जाएगा सीधा सीधा, ठीक है। तो अब कर लोगे तो कितने लोगों को कॉन्सेप्ट समझ में आ गया, ये जीपी बन गया बेसिकली, और यहाँ पे माइनस ये तो एन आ जाएगा। यहाँ पे सम ऑफ जीपी लगा लोगे, या मैं इनफैक्ट लगा ही देता हूँ, ठीक है। यहाँ पे फर्स्ट टर्म, फिर कॉमन रेशियो की power number of terms minus one upon R minus one, ये आ जाएगा, और इधर एन है, तो ये अपना आंसर आ जाएगा। तो जब भी ऐसे ऐसे वाले सवाल आते हैं ना जहां पे एक नंबर है जो एक बार है, फिर दो बार है, फिर तीन बार है, फिर चार बार है, इनफैक्ट ऐसा नहीं कि नाइन वाले सवाल ही आएंगे, अगर मान लो कुछ भी आ जाए, कल को ऐसा सेवन में सीरीज आ गया, कल को एक ऐसा क्वेश्चन आ गया, मान लो seven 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 seven, ऐसा सवाल आ गया, तो इसको कैसे करोगे?
तो हमेशा याद रखना कि नाइन हमारा फेवरेट नंबर है, हमारा प्यार कौन है, हमारा जो प्यार है वो नाइन है, ठीक है। ऑलवेज रिमेंबर हमारा प्यार है नाइन, क्योंकि ये जो टेक्निक है वो नाइन में ही लगेगी। सेवन में तो आप सेवन को क्या लिखोगे, टेन माइनस थ्री, फिर सेवेंटी सेवन को क्या लिखोगे, हंड्रेड माइनस, वहां पे थ्री थोड़ी आएगा, <laughs> ठीक है, तो वो फेल हो जाएगा। तो हमेशा ध्यान रखो नाइन इज अवर प्यार। तो पहले तो नाइन में कन्वर्ट करना पड़ेगा। अब नाइन में कन्वर्ट कैसे करें, तो पहले आप सेवन को कॉमन ले लिया करो। जैसे ही आप सेवन को कॉमन लोगे तो one plus one one plus one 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 ऐसा बन जाएगा। और फिर क्या किया करो, कोई नाइन से मल्टीप्लाई डिवाइड कर दिया करो। इधर नाइन से डिवाइड किया, नाइन से मल्टीप्लाई कर दो ब्रैकेट के अंदर, तो ये ऐसा हो जाएगा ना, नाइन से मल्टीप्लाई कर दिया। देखो अब ये फिर से वापस वही बन गया ना, तो फिर से अब इसको लिख दो टेन माइनस वन, ये ten square minus one, ten cube minus one. तो अगर इस तरीके का कोई भी सीरीज आएगा तो उसका मेथड आपको चमक गया। मेथड यही है कि नाइन में कन्वर्ट करो, क्योंकि नाइन हमारा प्यार है, और फिर नाइन को लिख दो टेन माइनस वन, हो गया ना। <laughs> प्यार प्यार हुक्का बार। <laughs> ठीक है, यस और नो, तो मेरे ख्याल से समझ में आ गया। और आगे बढ़ते हैं, एक और टाइप के सवाल है जो अगेन बहुत ज़्यादा रिसेंट ईयर्स में बहुत फेमस है, एंड that is इस तरीके की एक सीरीज आपको पकड़ा देंगे। ये भी डायरेक्टली जीपी नहीं है, बट इसको भी हम जीपी में कन्वर्ट कर सकते हैं। इसका कॉन्सेप्ट पता नहीं कितने लोगों को पता है, बट मैं पहले आपको बता देता हूँ। कॉन्सेप्ट आप समझ लो। कॉन्सेप्ट शायद आपने बचपन में पढ़ा होगा, बट उतना ध्यान से नहीं पढ़ा होगा। <laughs> ठीक है, तो कॉन्सेप्ट ये होता है, जैसे अगर मैं आपसे पूछूंगा A square minus B square upon A minus B, तो ये तो हर कोई बता देगा कि सर ये तो ए प्लस बी होता है, कोई भी बता देगा, राइट। अगर मैं आपसे पूछूंगा कि A cube minus B cube, basic identities है, divided by A minus B, तो A cube minus B cube का फॉर्मूला अपने दिमाग में सोचो और ऊपर नीचे ए माइनस बी कैंसिल हो जाएगा, तो बचेगा क्या, बचेगा A square plus A B plus B square. ये होता है इसका आंसर। सिमिलरली अगर आप ए की पावर फोर माइनस बी की power four upon A minus B निकालोगे ना, तो वो ये आएगा A cube plus A square B plus A B square plus B cube. तो अब कितने लोगों को दिख, और इसी तरह से ये पैटर्न चलता है, ये पैटर्न होता है, तो कितने लोगों को पैटर्न दिख गया? देखो जैसे ही आप ये लिखते हो ना A cube minus B cube, तो ए स्क्वायर से स्टार्ट होता है और ये जीपी है, ये जीपी दिख रहा है। अगर आपको यहां से यहां जाना है तो आप मल्टीप्लाई करते हो बी बाई ए से, अगर आपको यहां से यहां जाना है तो वापस आप मल्टीप्लाई करते हो बी बाई ए से। मतलब लगातार आप देखो बी की पावर जीरो है, बी की पावर वन है, बी की पावर टू है, बी की पावर थ्री है।
B की पावर जीरो है, b की पावर वन है, b की पावर टू है, तो b की पावर इंक्रीज कर रही है और a की पावर डिक्रीज कर रही है। इसका कॉमन रेशियो हो गया b बाई ए। इधर भी देखो b by a, b by a से मल्टीप्लाई करो, b बाई ए से मल्टीप्लाई करो, तो ये जीपी आती है। दिखा कि नहीं? आइडेंटिटीज में शायद आपने इतना ध्यान दिया नहीं होगा, बट जीपी आती है, आइडेंटिटीज में जीपी आती है। तो अब इसके ऊपर सवाल कैसा बनेगा? ऐसा बनेगा, ये ये वाली जो सीक्वेंस है ना, ये वाली, ये आपको पकड़ा देंगे, है ना, ये वाली सीक्वेंस आपको पकड़ा देंगे। तो आपको क्या करना है, आपको बस इसको जीपी में कन्वर्ट करना है। अब जीपी में कन्वर्ट कैसे करेंगे, तो x प्लस वाई को आप ऐसे लिख दो, x प्लस वाई को ये लिख लिख दो, ठीक है। इसको आप लिख दो x cube minus y cube upon x minus y, लिख सकते हैं। मतलब बेसिकली बस ये x और y में है और यहाँ पे हमने a और b को यूज किया है, बाकी सब सेम ही है, ठीक है। ये क्या लिखा हुआ है, ये देखो x की पावर डिक्रीज कर रही है, y की पावर इंक्रीज कर रही है, x की पावर फोर माइनस y की पावर फोर, तो ये आपको दिख जाना चाहिए कि ये लिखा हुआ है। तो ये बन गया। देखो अब x माइनस वाई तो कॉमन एलसीएम आ जाएगा, है ना, x माइनस वाई तो सब में है, और ये जो x x वाले टर्म्स हैं उनको क्लब कर लो, जीपी दिख गया, x स्क्वायर x क्यूब, इन सबको क्लब कर लेंगे हम, ठीक है। तो एक जीपी ये आ जाएगी और माइनस कॉमन ले लो तो दूसरी जीपी ये y वाली आ जाएगी, y स्क्वायर वाई क्यूब, चमक गया होगा मेरे ख्याल से, ठीक है। तो बस अब दोनों में सम ऑफ जीपी लगा दो, इधर भी सम ऑफ जीपी और उधर भी सम ऑफ जीपी, और नंबर ऑफ टर्म्स अपने को n गिवन है, तो n टर्म्स की जीपी है ये, ये भी n टर्म्स की जीपी है, दोनों का सम लगा के आंसर आ जाएगा। तो चमक गया ना, मतलब बेसिकली आपको ये पता होना चाहिए, ये पैटर्न सबको पता होना चाहिए कि भाई ऐसा पैटर्न होता है। तो अगर पता था तो वेरी गुड, अगर नहीं पता था तो एक बार चैट में दिल बनाना चाहिए, <laughs> ठीक है। कुछ नया सीखने को मिला है तो थोड़ा खुश होना चाहिए अंदर से <laughs> और खुशी खुशी में एक आधा दिल बना देना चाहिए, है कि नहीं? <laughs> ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अब बात करते हैं टाइप थ्री के बारे में। टाइप थ्री वाले क्वेश्चंस भी आजकल बहुत फेमस है। टाइप थ्री में भी आपको ऐसा ही कुछ दे देंगे जो अगेन जीपी नहीं है। ये सब वही डिस्कस कर रहे हैं हम जो जीपी नहीं है, बट आप जीपी में कन्वर्ट कर सकते हो। तो इसको जीपी में कैसे कन्वर्ट करेंगे? तो देखो ये भी जीपी नहीं है डायरेक्टली तो, बट जीपी में कन्वर्ट कर सकते हैं। कन्वर्ट कैसे करेंगे? तो वन बाई टू को आप लिख सकते हो one minus one by two, इसको लिख सकते हैं one minus one by four, similarly अगले वाले को लिख सकते हैं one minus one by eight, similarly इसको लिख सकते हैं one minus one by sixteen. मतलब बेसिकली एग्जाम में आपको ये दिमाग लगाना पड़ेगा कि हम क्या ऐसा करें कि जीपी में कन्वर्ट हो जाए, ठीक है। जीपी में कन्वर्ट करना पड़ेगा आपको, कुछ ना कुछ करके कुछ जुगाड़ लगाना पड़ेगा। अब ये जीपी में कन्वर्ट हो गया ना, ये one plus one plus one plus one, ऐसा n number of terms are there, तो ये ऐसा एन नंबर ऑफ टाइम्स आ जाएगा, एन आ जाएगा ये बेसिकली, और ये जीपी बन गया। देखो माइनस कॉमन ले लो, one by two plus one by four plus one by eight plus one by sixteen, और ये एक जीपी है, ठीक है। तो यहाँ पे अगेन आप जीपी का फॉर्मूला लगा सकते हो। तो कन्वर्ट करना आना चाहिए, फॉर्मूला तो कोई भी लगा लेगा भाई, जीपी का फॉर्मूला वैल्यू तो पुट करनी है, बट कन्वर्ट करना, ये वाला जो थॉट है ना, ये आपके दिमाग में आना चाहिए। अगर ये आ गया तो सवाल बन गया, अगर ये नहीं आया तो इसकी इसी की तो प्रैक्टिस करनी होती है कि ये सब दिमाग चले, <laughs> ठीक है। जैसे कि फॉर एग्जांपल एक JEE Main 2022 का सवाल है, उसमें एक आपको ये सीक्वेंस गिवन है, वन बाई थ्री है, फिर फाइव बाई नाइन है, फिर नाइनटीन बाई ट्वेंटी सेवन है। अब आप लोग बताओ, चलो ठीक है, ये वाले सवाल में तो मैंने आपको डायरेक्टली बता दिया, सोचने का टाइम आपको ज़्यादा मिला नहीं, बट अब आपके पास पूरा टाइम है, आप आराम से बताओ और ये बताओ कि इसमें क्या करे, ठीक है। तब तक थोड़ा सा गर्म पानी पी लेते हैं, गर्म पानी के चक्कर में बॉटल पूरी <laughs> बॉटल पूरी ऐसी हो गई, देखो आप। <laughs> ठीक है, तो यस, किसी ने सोचा? कोई सोच ही नहीं पा रहा है भाई, कहाँ भाई दिमाग घर पे रख के आए हो क्या? अब आप लोग बोलोगे सर घर पे ही तो बैठे <laughs> हैं। ऑनलाइन का यही नुकसान है, आप बोलते हो घर पे ही तो है सर, <laughs> मैं बोलता हूँ इतना होमवर्क करके आना, तुम बोलते हो होम पे ही तो है सर। <laughs> होमवर्क, क्लास वर्क, ये सब हमारे लिए कुछ मायने नहीं रखता है। <laughs> हम तो यहीं पे बैठे हैं। यस और नो? तो कैसे करेंगे इसमें? कुछ दिमाग लगाओ, कुछ ऐसा बताओ कि जीपी बन जाए। तो सोचो सोचो, कुछ तो दिमाग लगाना पड़ेगा। तो अभी अभी तो हमने सवाल किया था वन में से माइनस कर दो, कभी टू में से माइनस करना होता है, कभी वन में से माइनस करना होता है, अलग अलग चीजें ट्राई करनी पड़ेगी। हाँ, one minus two by three लिख दो, सही बात है। ये जो पहला वाला टर्म है वो है one minus two by three, दिख गया? इसको लिख दो one minus four by nine. अगला वाला जो है वो है one minus eight by twenty seven. अगला वाला जो है वो है one minus sixteen by eighty one, और इसी तरह से ये चल रहा है।
तो अब आपको दिख गया होगा, बस इतना ही सोचना होता है एग्जाम में, इतना सोच लिया तो बस चार नंबर तुम्हारे, नहीं सोच पाए तो चार नंबर किसी और के। <laughs> ठीक है, जो सोचेगा उसी के है बस। तो ये होल क्यूब है, तो जीपी दिख गई होगी यार, दिख गई ना, टू बाई थ्री है जीपी में, मतलब ये, ठीक है। और कहाँ तक है, sum of the first hundred terms बोला है, तो since sum of the first hundred terms बोला है, ये one plus one plus one plus one ऐसा सौ बार आएगा, तो दैट इज हंड्रेड, और माइनस कॉमन ले लोगे तो ये two by three, two by three का स्क्वायर, ये सब जीपी में है, है ना। और इसमें भी नंबर ऑफ टर्म्स कितना है, हंड्रेड, तो ये जीपी है जिसमें हंड्रेड टर्म्स आर देयर। तो अब इसको आगे करो, आगे जगह तो है नहीं अपने पास, बट यहीं पे कर लेते हैं। हंड्रेड माइनस फर्स्ट टर्म, फिर वन माइनस कॉमन रेशियो की पावर नंबर ऑफ टर्म्स, ठीक है, ये, एंड then नीचे आ जाएगा one minus two by three, one minus R होता है ना, one minus two by three is actually one by three, तो ये और ये कैंसिल हो जाएगा, ठीक है। तो अल्टीमेटली मैं इसको हटा दूं क्या, ये हट गया, ये पूरा ही हट जाएगा, ठीक है, ये बचेगा बस। तो आप यहां से ध्यान से देखो, ये बन जाएगा टू, तो हंड्रेड माइनस टू तो नाइन्टी एट हो गया, ये नाइन्टी एट आएगा, और फिर इधर माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, और two into two by three की पावर है हंड्रेड। और मेरे ख्याल से इसका ग्रेटेस्ट इंटीजर पूछा, right, they are asking greatest integer of this, तो ये तो टू बाई थ्री है ना, टू बाई थ्री मतलब डेसिमल में होगा ये तो, है ना, टू थर्ड, ये तो और उसकी पावर और हंड्रेड कर दिया आपने, तो और वो ज्यादा डेसिमल में चला जाएगा, तो ग्रेटेस्ट इंटीजर यही आएगा, ninety eight is the answer. मतलब इसका वैल्यू अगर आप कैलकुलेट करोगे तो ये तो पूरा डेसिमल में ही आएगा, तो 98 पॉइंट समथिंग आएगा, 98 पॉइंट समथिंग का ग्रेटेस्ट इंटीजर पूछा था, सो फाइनल आंसर इज 98। चमक गया? तो सिंपल सवाल, बस ये सोचना था, अगर ये सोच लिया तो फिर तो जनरली वन में से माइनस करना होता है, कभी कभी टू में से माइनस करना होता है, कभी थ्री में से माइनस करना होता है, कभी वन प्लस भी आता है, one plus something, one plus something, ऐसे सवाल आते रहते हैं, ठीक है। चलो और आगे बढ़ेंगे, अब हम आते हैं एजीपी पे। अगला जो टॉपिक है that is AGP. AGP का मतलब होता है एरिथमेटिक ज्योमेट्रिक प्रोग्रेशन। इसके ऊपर भी काफी सारे सवाल डायरेक्टली आते रहते हैं। एंड एजीपी का एक फिक्स मेथड है, मतलब अगर एजीपी के सवाल नहीं हो रहे ना तो फिर क्या हो रहा है, <laughs> ठीक है। तो डेफिनेटली एजीपी का सवाल तो आपको चुन चुन के करना है, क्योंकि फिक्स मेथड होता है। इसमें ऐसा नहीं कि इसकी तरह है कि आपको दिमाग लगाना पड़ेगा, ऐसा दिमाग लगाना ही नहीं है बिल्कुल। एजीपी का सवाल आएगा तो बस आपको पहली बात तो पहचानना है कि ये एजीपी है। एजीपी को पहचानते कैसे है, तो एपी और जीपी का मिक्स होगा बस। आप यहाँ पे देखो, जैसे ये यहाँ पे लिखा हुआ है वन टू थ्री, तो वो एपी है ना, वन टू थ्री टिल टेन है।
तो one two three four five six ये लिखा हुआ है, तो ये तो एपी होता है। और ये दूसरा वाला नंबर देखोगे तो थ्री की पावर वन, थ्री की पावर टू, थ्री की पावर थ्री, थ्री की पावर नाइन तक जा रहे हैं, तो ये जीपी है। तो इसमें एपी भी है और जीपी भी है, दोनों मिक्स में चल रहा है। तो अगर मिक्स में चल रहा है मतलब एजीपी है। और एजीपी को सॉल्व कैसे करते हैं, देखो आप ध्यान से समझ लो, अगर आपको मेथड समझ में आ गया ना सारे सवाल बन जाएंगे। एजीपी जब भी सॉल्व करना होता है पहले तो उसको एस मान लो, है ना, जो भी आपकी सीरीज है उसको एस मान लो। एस मान लिया, वन प्लस टू इंटू थ्री की पावर वन, यहाँ पे एक्चुअली थ्री की पावर जीरो है, ठीक है, वन इंटू थ्री की पावर जीरो, फिर थ्री की पावर वन, फिर अगले वाले में थ्री की पावर टू है, और ऐसे करते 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 लास्ट वाला जो है उसमें टेन इंटू थ्री की पावर नाइन है। चमक गया। अब जब भी एजीपी वाले सवाल आते हैं आपको कॉमन रेशियो से मल्टीप्लाई करना है बोथ साइड्स, यही मेथड है, ठीक है। मेथड क्या है, कॉमन रेशियो क्या है, पहली बात तो अगर मुझे यहाँ ये थ्री की पावर वन है और ये थ्री की पावर टू है, तो जो जीपी है ना उस पर फोकस करो पहली बात तो। ये जो वन टू थ्री वाला है एपी है उस पर फोकस मत करो, उसको भूल जाओ कि वो वहां पे है, आप खाली जीपी पे फोकस करो। थ्री स्क्वायर है, थ्री है, थ्री की पावर जीरो है, मतलब कॉमन रेशियो कितना हुआ, कॉमन रेशियो थ्री हुआ ना। मुझे अगर यहां से यहां जाना है तो थ्री से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, तो कॉमन रेशियो थ्री है। तो आपको क्या करना है, दोनों तरफ थ्री से मल्टीप्लाई कर देना है, इस पूरी इक्वेशन को थ्री से मल्टीप्लाई कर दो, पूरी इक्वेशन को थ्री से मल्टीप्लाई कर दो, तो थ्री एस का वैल्यू कितना आ जाएगा। तो थ्री से मल्टीप्लाई तो करना ही है, मतलब कॉमन रेशियो से मल्टीप्लाई करना है, और जब इसको मल्टीप्लाई करोगे ना कॉमन रेशियो से, तो इसको खिसका के लिखना है। ये जब थ्री से मल्टीप्लाई होगा तो क्या आएगा, तो वन इंटू थ्री आएगा, वन इंटू थ्री बन जाएगा, ठीक है। ये जब थ्री से मल्टीप्लाई होगा तो टू इंटू थ्री स्क्वायर आएगा। ये जब थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे तो वो इधर लिखेंगे, और सिमिलरली इसको जब थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे तो उसको इधर लिखेंगे। मतलब एक एक प्लेस खिसका दो, जो लास्ट वाला लास्ट सेकेंड टर्म होगा वो कितना आएगा, वो नाइन इंटू थ्री की पावर नाइन आ जाएगा यहाँ पे, ठीक है, समझ गए ना। तो ऐसे मतलब आप दोनों तरफ थ्री से मल्टीप्लाई कर दो और एक यूनिट खिसका दो, ये वाला खाली छोड़ देना है, इसके नीचे कुछ मत लिखो। इसको जब थ्री से मल्टीप्लाई करोगे इधर लिखो, इसका वाला इधर लिखो, इसका वाला इधर आएगा जो कि हमने लिखा नहीं है बट आप समझ गए, इसका वाला इधर आ गया, ठीक है। एक एक खिसका दो बस, और अब सब्ट्रैक्ट कर दो, माइनस कर दो। जैसे ही आप माइनस कर दोगे आपको जीपी मिल जाएगी। तो जैसे ही हम माइनस करेंगे ये बन गया माइनस टू एस, यहां पे आ जाएगा वन, है ना, क्योंकि ये तो वन ही लिखा हुआ है, थ्री की पावर जीरो को आप हटा सकते हो, तो वन नीचे उतार लिया।
यहाँ पे हो जाएगा टू माइनस वन, तो two minus one is one, ठीक है। तो वन और थ्री की पावर वन आ जाएगा ना, सब्ट्रैक्ट करो आप इन दोनों को, सब्ट्रैक्ट करो, थ्री की पावर टू आ जाएगा, फिर थ्री की पावर थ्री आ जाएगा, ये पूरा चलेगा, यहाँ तक पूरा चलेगा, ये पूरा जीपी है, ध्यान से देखो वन थ्री थ्री स्क्वायर, यहाँ तक लास्ट वाला जो टर्म आएगा वो इनफैक्ट थ्री की पावर नाइन आएगा, आप लिखना चाहो तो लिख भी सकते हो। लास्ट वाला टर्म कितना आएगा, यहाँ पे थ्री की पावर नाइन आएगा, और फिर ये वाला एक बच जाएगा माइनस टेन इंटू थ्री की पावर टेन, तो ये आ गया है ना, ये वाला टर्म एज इट इज बच जाएगा क्योंकि इसके ऊपर कुछ भी नहीं है, तो ये आएगा। हमने दोनों इक्वेशन को सब्ट्रैक्ट कर दिया। अब बस ये जीपी है जिसमें थ्री की पावर जीरो से स्टार्ट हो रहा है, थ्री की पावर नाइन तक जा रहा है, मतलब नंबर ऑफ टर्म्स है टेन, तो दस टर्म्स है, तो यहाँ पे फॉर्मूला लगा लो, minus two S is equal to first term है वन, कॉमन रेशियो है थ्री, नंबर ऑफ टर्म्स है ten, minus one upon R minus one, ये फॉर्मूला होता है। और फिर ये वाला जो बच गया उसको एज इट इज आप लिख दो, ठीक है, ये आ गया। एंड बस यहाँ से एस निकाल लो, तो एस का वैल्यू कितना आएगा, तो ये देखो थ्री की पावर टेन माइनस वन, ये टू हो जाएगा ना, तो माइनस इसको क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे ट्वेंटी इंटू थ्री की पावर टेन, और नीचे कितना है, नीचे टू है, तो ये आ रहा है, तो एस का वैल्यू आ जाएगा, इसको और इसको क्लब कर लेना बेसिकली इन दोनों को, ठीक है। थ्री की पावर टेन कॉमन आ जाएगा, तो दिख गया ना माइनस नाइनटीन हो जाएगा वो, इधर वन है क्योंकि ये इसको और इसको क्लब कर लो, आपको दिख जाएगा माइनस नाइनटीन इंटू थ्री की पावर टेन, और फिर ये वाला माइनस वन, और नीचे एक्चुअली आ जाएगा माइनस फोर, तो माइनस माइनस कैंसिल कर दो, तो फाइनली कौन सा ऑप्शन है, ये वाला ऑप्शन दिख गया, ऑप्शन बी। एक ही ऑप्शन है जिसमें नाइनटीन है वैसे भी, ठीक है, तो नाइनटीन वाला इज द आंसर. सॉल्व कर लो तो मिल जाएगा, ठीक है। तो ए जी पी क्लियर है क्या? ए जी पी में ऐसे ही करना होता है। ये वाला क्वेश्चन आप होमवर्क में ट्राई करोगे, डू इट योरसेल्फ वाला है, कमेंट करके आप आंसर बता देना, तो फिर हम फटाफट से आगे बढ़ेंगे और मिसलेनियस वाले पे आएंगे, ठीक है। मिसलेनियस वाले में क्या होता है, मिसलेनियस वाले में भी देखो दो तीन टाइप के सवाल आते हैं। एक तो जिसको बोलते हैं सिग्मा मेथड। सिग्मा मेथड में आपको ये तीनों पता होना चाहिए, sigma N, sigma N square, sigma N cube, तो ये तो बेसिक फॉर्मूलाज है। तो इसके ऊपर या तो सवाल आ जाएंगे, आपको क्या करेंगे, टी एन दे देंगे। If let us say T N is given two N plus three N square, तो आप एस एन क्या होता है, आप सम कैसे निकालोगे? मान लो जनरल टर्म गिवन है, टी एन गिवन है और मुझे सम निकालना है, तो एस एन होता है सिग्मा टी एन, बस यही होता है formula. S N is sum of all the terms, T one plus T two plus T T, है ना। तो ये ये बेसिकली बन जाएगा सम। तो यहाँ पे एस एन ये कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा सिग्मा और टी एन, टी एन का वैल्यू है two N plus three N square, ये आ जाएगा। देखो अब अल्टीमेटली सिग्मा की ये प्रॉपर्टी होती है कि सिग्मा दोनों पे लग जाएगा, और जो कॉन्स्टेंट्स होता है ना वो बाहर निकल जाते हैं सिग्मा से। तो ये बेसिकली ऐसा बन जाएगा टू सिग्मा एन और थ्री सिग्मा एन स्क्वायर। और यहाँ पे जो भी रिस्पेक्टिव फॉर्मूलाज है वो आप सब्सटीट्यूट कर सकते हो, जैसे सिग्मा एन का ये है, तो ये फॉर्मूलाज आपको याद करने पड़ेंगे। कितने लोगों को ये ऑलरेडी याद है, याद है कि नहीं? ये आपने कहीं ना कहीं तो पढ़े ही होंगे। बेसिक बेसिक फॉर्मूलाज है, sigma N sigma N square होता है, N N plus one, two N plus one, सब कुछ प्लस ही होता है, इसमें कोई माइनस होता ही नहीं है, एवरीथिंग इज प्लस। ठीक है, यस और नो? मेरे ख्याल से क्लियर है। ठीक है sir, this is really live, previously recorded, why not reading comments? अरे भाई कमेंट्स रीड करने बैठ गए तो फिर और दो घंटे का सेशन चार घंटे में हो जाएगा, फिर आप लोग ही हैं बाद में स्पैम करोगे कि सर हमारा सिलेबस कंप्लीट नहीं हुआ। तो बेटर है कि आप अपनी पढ़ाई पे फोकस करो। मैं कमेंट पर मतलब है ना, मेरा टाइम बेस्ट यूटिलाइज होगा कि भाई आप मेरे से कुछ पढ़ लो, ना कि मैं आपके कमेंट पढ़ूँ। <laughs> ठीक है, यस और नो? तो डेफिनेटली यार आपका फायदा है इसी में। चलो तो लाइव ही है, ठीक है, शक मत करो। आगे बढ़ते हैं, सेकेंड टाइप पे आते हैं। ये ये बहुत आ रहा है आजकल, इसको बोलते हैं मेथड ऑफ डिफरेंस। और इसका एक शॉर्टकट भी होता है, हो सकता है कि आपने मेरे कुछ पुराने वीडियोस भी देखे होंगे। और ये वाला जो शॉर्टकट है ये मतलब मैं बहुत प्राउडली बोलता हूँ कि ये एक्सक्लूसिव शॉर्टकट है, है ना। मतलब मेरे ख्याल से काफ़ी लोगों को ये शॉर्टकट नहीं पता था, और जब से हमने फेमस किया है सब लोग यूज़ करने लग गए। <laughs> ठीक है, तो एकदम एनवी एक्सक्लूसिव है ये, बहुत सारी बुक्स में भी आपको नहीं मिलेगा। एंड यस, काफ़ी अच्छा खासा शॉर्टकट होता है, बट अब काफ़ी लोगों ने अडॉप्ट करना स्टार्ट कर दिया है, which is a good thing. Adopt करना चाहिए, अच्छी चीज़ होती है, तो आप लोगों को भी सीखना चाहिए और आगे और बच्चों को भी सिखाना चाहिए। <laughs> ठीक है, यस, लेकिन काफ़ी अच्छा खासा शॉर्टकट होता है। तो ये देखो, ये शॉर्टकट क्या होता है, इस तरीके के सवाल आएंगे जिसमें आपको एक सीक्वेंस गिवन है, इसको बोलते हैं मेथड ऑफ डिफरेंस। ठीक है, तो बेसिकली नाम में खैर कुछ नहीं रखा है, आप शॉर्टकट पढ़ लो। तो ये बेसिकली एक सीक्वेंस गिवन है, तो सबसे पहला काम अपना ये होता है कि इसका एनथ टर्म मुझे मिल जाए, क्योंकि अगर एनथ टर्म मिल गया ना, ये फर्स्ट टर्म है, ये सेकंड टर्म है, ये थर्ड टर्म है, ये फोर्थ टर्म है, और ऐसे करते करते एनथ टर्म अपने को निकालना पड़ेगा पहले तो। अगर एनथ टर्म आ गया तो फिर एस एन भी आ जाएगा, एस एन होता है सिग्मा टी एन, तो अगर ये आ गया तो ये तो आ ही जाएगा, कोई बड़ी बात नहीं है। तो टी एन निकालने के लिए शॉर्टकट होता है। अब शॉर्टकट क्या होता है, शॉर्टकट ये होता है कि आप पहली बात तो फर्स्ट डिफरेंस निकालो, है ना, डिफरेंसेस निकालो। जैसे इन दोनों का डिफरेंस कितना हो जाएगा, सेवन हो जाएगा। इन दोनों का डिफरेंस कितना है, nine. Twenty two minus thirteen करो ना, और थर्टी थ्री माइनस ट्वेंटी टू, तो डिफरेंस डिफरेंस कितना है, ग्यारह।
तो सेवन आ रहा है, नाइन आ रहा है, इलेवन आ रहा है। अब आपको फिर से डिफरेंस लेना है, तो फिर से डिफरेंस ले लो, ये टू आ रहा है, ये भी टू आ रहा है, और फिर से करो, जब तक जीरो नहीं आता ना तब तक करना है। कब तक करना है? तब तक करो जब तक जीरो नहीं आता है। जीरो आ गया। अब अब देखो, अब आपको क्या करना है, अब ये जो चार नंबर है ना, इन चार नंबर से आपका जनरल टर्म बनेगा, मतलब आपका टी एन बनेगा सीधा। डायरेक्ट मेथड है, मैं आपको प्रॉपर मेथड बता भी नहीं रहा हूं क्योंकि हर सवाल में शॉर्टकट लग जाएगा, लग ही जाएगा, दैट इज फॉर श्योर, ठीक है। तो बेसिकली टी एन, टी एन क्या है, सीधा टी एन आएगा। टी एन कैसे लिखते हैं वो समझ लो। तो ये चार नंबर से हम टी एन बना देंगे, देखो कैसे। तो यहां पे आप लिखो, पहला नंबर है सिक्स, दूसरा नंबर है सेवन और तीसरा नंबर है टू, ठीक है। ये ऐसा सिक्स है, सेवन है, टू है, और उसके बाद तो जीरो ही है, तो जीरो को लिखने की जरूरत नहीं है, जीरो मल्टीप्लाइड बाय एनीथिंग वो जीरो ही होता है। तो इन तीनों को लिख लो। अब पहला वाला जो नंबर है वो एज इट इज, इसको कोई टच नहीं करेगा, जो जैसा है वैसा रहने दो। ये जो दूसरा वाला नंबर है उसमें हमेशा मल्टीप्लाई करते हैं n minus one divided by one factorial से, इससे मल्टीप्लाई करना होता है, हमेशा इसी से मल्टीप्लाई करना होता है, दिमाग नहीं लगाना होता है। अगले वाले टर्म को मल्टीप्लाई करना होता है इसी से, n minus one n minus two divided by two factorial. अगर इसका अगला वाला टर्म भी अगर नॉन जीरो होता ना, हो, होता कि मान लो कि अगर यहाँ पे कहीं पे जाके जीरो बन रहा है, इधर नॉन जीरो आ रहा है, एक दो बार और नॉन जीरो आ रहा है, तो अगला वाला टर्म अगर होता तो उसको किससे किससे मल्टीप्लाई करते हैं, उसको उसको मल्टीप्लाई करते हैं n minus one n minus two n minus three divided by three factorial, अगर होता तो, है ना। बट सिंस इस सवाल में तो नहीं है, तो बस इन तीनों को ऐड कर लो, आपको सीधा सीधा आपको टी एन मिल जाएगा, मतलब जनरल टर्म मिल जाएगा यहाँ से। तो बस अब इसको सिंप्लीफाई करना, कितना आएगा, सिंप्लीफाई करोगे तो six plus seven n minus seven, ये तो कैंसिल ही हो जाएगा, ठीक है, n square minus three n plus two ये आ जाएगा। तो अल्टीमेटली एन स्क्वायर और इसको और इसको क्लब कर लो, तो that is four n and then plus one, ये आ गया देखो, है ना, टी एन आ गया। और जो भी आपका टी एन आता है उसको आप चेक भी कर सकते हो। अगर आपने गलती से कुछ कैलकुलेशन मिस्टेक कर दी तो कैसे पता चलेगा, तो आप you can verify your answer. आप इसमें एन का वैल्यू वन पुट करो, जैसे ही एन का वैल्यू वन पुट करेंगे टी वन आएगा, और कितना आएगा, one plus four plus one, तो सिक्स ही तो आ रहा है। देखो पहला टर्म बन गया ना। अब एन का वैल्यू टू पुट करो, तो टू पुट करोगे तो टू का स्क्वायर plus four into two plus one, तो ये कितना हो गया, ये नौ और चार तो हो गया ना, थर्टीन आ गया, मतलब सही है, राइट। सेकेंड टर्म भी आपका आ रहा है। फिर आप n का वैल्यू थ्री पुट करो, ट्वेंटी टू आ रहा होगा, n का वैल्यू फोर पुट करो, थर्टी थ्री आ रहा होगा, तो आपका टी एन आ गया। और एक बार टी एन आ गया तो एस एन भी आ जाएगा, S N is sigma T N, इसका सिग्मा ले लो, इसका सिग्मा ले लोगे सिग्मा मेथड से तो आंसर आ जाएगा। एस एन भी आप आराम से निकाल सकते हो। अगर sum of the first twenty terms पूछा है तो आ जाएगा ना, sum of the first hundred terms पूछा है तो आ जाएगा। टी एन आ गया तो एस एन तो आ ही जाएगा। तो ये शॉर्टकट क्लियर है, यस और no? Hashtag NV style, NV style clear है तो यस, बिल्कुल मेथड ऑफ डिफरेंस आप लगा सकते हो। और आगे बढ़ते हैं, अगला जो टाइप है, अगले इस तरी इस टाइप के सवाल तो खैर बहुत आते हैं, भर भर के आते हैं, और इसका नाम हम लोग आ, हम लोगों ने रखा है हैशटैग बारिश। इसको हम बोलते हैं बारिश वाला मेथड, ठीक है। बारिश करनी होती है, बारिश करवा दो तो सारे टर्म्स कैंसिल हो जाएंगे और सारे बारिश में बह जाएंगे, <laughs> ठीक है, बचेंगे कुछ इक्के दुक्के टर्म्स ही आपके बचते हैं, है ना। तो आपको यहाँ पे कुछ ऐसा करना पड़ेगा कि डिफरेंस ऑफ टू टर्म्स आ जाए, ठीक है, डिफरेंस ऑफ टू टर्म्स आ, मतलब बेसिकली यहाँ पे आपको थोड़ा चालाकी लगानी पड़ती है, राइट, थोड़ा सा चालाकी से सोचना पड़ेगा। यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, three upon four n minus one, और यहाँ पे है फोर एन प्लस थ्री। मतलब ऐसा कुछ करो कि डिफरेंस ऑफ टू टर्म्स बन जाए, समथिंग माइनस समथिंग आ जाए, समथिंग माइनस समथिंग ऐसा आ जाना चाहिए कि भाई यहाँ पे कुछ कुछ माइनस कुछ कुछ। अगर ऐसा आ गया ना <laughs> तो फिर आ, बारिश हो जाएगी और बारिश में सारे टर्म्स बह जाएंगे और सब कुछ कैंसिल हो जाएगा basically, and you will get the answer, ठीक है। तो यहाँ पे देखो, सबसे पहले तो ये थ्री को तो बाहर निकाल सकते हैं, थ्री तो कांस्टेंट है ना, तो उसको मैंने सिग्मा से बाहर निकाल दिया, थ्री को बाहर निकाल दिया। अब चालाकी क्या है इसमें, इसमें चालाकी ये है कि ऊपर आप लिख दो फोर एन प्लस थ्री माई, इन दोनों का डिफरेंस क्रिएट कर लो, बस ये लिख दो। मतलब बेसिकली मैंने फोर से मल्टीप्लाई कर दिया ना, आप देखो फोर एन फोर एन तो कैंसिल हो जाएगा, थ्री प्लस वन फोर आ गया। तो अगर आपने फोर से मल्टीप्लाई किया तो फोर से डिवाइड भी करना पड़ेगा, तो ये बन गया भाई बेसिकली आपका डिफरेंस आपको दिख गया ना, थ्री बाई फोर, और ये अलग अलग स्प्लिट हो जाएगा, ये कैंसिल हो गया, one upon four n minus one, और बीच में माइनस है, यहाँ पे ये कैंसिल हो जाएगा, one upon four n plus three, ये आ गया। And sigma is going from n equal to one to twenty one. तो अब आपको n की वैल्यूज पुट करनी है, तो n का वैल्यू पुट करो, चलो थ्री बाई फोर सबसे पहले n का वैल्यू वन से स्टार्ट करेंगे, तो n का वैल्यू वन पुट करना, वन बाई थ्री बन जाएगा। इसमें n का वैल्यू वन पुट करो, तो ये मैंने n का वैल्यू वन पुट कर दिया। फिर n का वैल्यू टू पुट करो, ठीक है, n का वैल्यू टू पुट करेंगे तो एट माइनस वन ये सेवन आ रहा है, और एट प्लस थ्री तो इलेवन आ रहा है, ठीक है। फिर इसी तरह से ये चलता जाएगा। लास्ट में आपको n का वैल्यू कितना पुट करना है, लास्ट में देखो ट्वेंटी वन पुट करना है, तो twenty one into four, eighty four minus one, eighty four minus one कितना होता है, एटी थ्री होता है, और यहाँ पे कितना आ जाएगा, एटी फोर प्लस थ्री तो एटी सेवन आएगा यहाँ पे, ठीक है ना, दिस इज एटी सेवन. तो बस अब बारिश की जाए, क्योंकि मेरा यार हंस रहा है, जो भी हंसे रोए जो भी होए, आपको तो जेई निकालना है <laughs> ठीक है, तो अल्टीमेटली जेई पे फोकस करो, यार पे नहीं <laughs> ठीक है। तो ये दोनों कैंसिल हो जाएंगे, दिख गया ना, minus one by seven plus one by seven. बारिश का डायरेक्शन ये है, ये बारिश का डायरेक्शन है, मतलब इसी तरह से चलेगा। ये दो, ये अगले वाले के साथ कैंसिल होगा, ऐसे करते करते ये सारे कैंसिल हो जाएंगे। हमेशा डायगोनल वाले बचते हैं, डायगोनल वाले हमेशा बचेंगे, ठीक है। तो बचेगा थ्री बाई फोर तो खैर बाहर है, वो तो बचेगा ही, वन बाई थ्री बचेगा और ये बचेगा। देखो सारे टर्म्स को ऐड करोगे सब कुछ कैंसिल हो जाएगा, राइट। ये इसके साथ, ये अगले वाले के साथ, और ऐसे ही पिछला वाला इसके साथ, बीच में जितने भी है सारे कैंसिल। बारिश होगी और बारिश में, बारिश का डायरेक्शन ये है, फिजिक्स में पढ़ते हो ना आप, बारिश का डायरेक्शन होता है, तो ये यहाँ पे भी बारिश का डायरेक्शन है, और ये सारे टर्म्स बीच वाले बह गए बारिश में, तो बचेंगे बस ये दो। और इसको कैलकुलेट कर लो तो आपको आंसर इन चार ऑप्शन में से कुछ ना कुछ मिल रहा होगा। कर लोगे कैलकुलेट या नहीं? थ्री बाई फोर, इधर एलसीएम ले लो एटी सेवन का, तो बेसिकली ऊपर आ जाएगा twenty nine minus one, twenty eight आ जाएगा। तो ये हो गया seven times twenty one upon या सेवन अपॉन ट्वेंटी नाइन, ये दिख गया। कैलकुलेट करने के बाद ये आ रहा है, option B is the answer, B for Bombay. ठीक है, क्लियर एकदम। आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल। इसमें आप बस मुझे डिफरेंस ऑफ टू टर्म्स बना के दिखा दो, बाकी तो कर ही लेंगे, राइट, बारिश करवा देंगे, उसमें कोई बड़ी बात नहीं है। बस जो चालाकी वाला स्टेप होता है ना, वो मुझे बता दो कि सर ऐसे करेंगे तो डिफरेंस ऑफ टू टर्म्स बन जाएगा। ये आप सोच पा रहे हो कि नहीं, बस यही इंपॉर्टेंट है, ठीक है। क्या आप ये सोच पा रहे हो कि डिफरेंस ऑफ टू टर्म्स कैसे बनाएंगे? कैसे बनाएंगे डिफरेंस ऑफ टू टर्म्स? नीचे वाले को फैक्टराइज करेंगे और क्या, तो नीचे वाले के फैक्टर्स ये होते हैं, देखो ये कितने लोगों को पता है, K square minus k plus one, ये दोनों फैक्टर्स होते हैं, ठीक है। ये बहुत बेसिक फैक्टराइजेशन है, इसके फैक्टर्स ये होते हैं। और ऊपर आपको के लिखा हुआ है, अच्छा ऊपर जो के लिखा हुआ है ना, इसमें आपको क्या करना पड़ेगा, टू से मल्टीप्लाई, टू से डिवाइड करना पड़ेगा। अब उससे फायदा क्या होगा, देखो ऊपर बन गया टू के, और वो जो टू के बन गया ना उसको आप ऐसे लिख देना, इन दोनों का डिफरेंस, ठीक है, इन दोनों का डिफरेंस, तो दिस माइनस दिस ऐसे लिख दो, तो ये टू के ही तो है, इन दोनों का डिफरेंस कितना आएगा, टू के। तो अब ये डिफरेंस ऑफ टू टर्म्स दिख गया कि नहीं, तो बस अब बारिश करवा लोगे, इसके बाद बारिश हो जाएगी, ये और ये कैंसिल हो गया, मतलब k square minus k plus one, और इधर आ जाएगा k square plus k plus one. तो ये बन गया, देखो ultimately difference of two terms आ गया, बीच में माइनस है, समथिंग माइनस समथिंग। अब ये बन गया तो बारिश हो जाती है और सारे टर्म्स कैंसिल हो जाएंगे। इसमें आपको k का वैल्यू पुट करना वन से टेन, तो k का वैल्यू वन से टेन पुट करके ये कर लोगे आगे, ये आगे हो जाएगा कि नहीं, यस और नो, आगे कर लोगे, यस, हाँ बिल्कुल सही है। ये आगे आप कंप्लीट करके मुझे बता देना कमेंट करके। आगे बढ़ते हैं, ठीक है। अगला टॉपिक जो है दैट इज मीन्स। देखो मीन्स में आपको तीन तरह की मीन पढ़नी है, ठीक है, मीन इज वेरी मीन <laughs> तो आपको तीन तरह की मीन्स पढ़नी है, एक अरिथमेटिक मीन, एक ज्योमेट्रिक मीन, एक हार्मोनिक मीन। अब ये मीन वाला जो टॉपिक है वो अपने आप में बहुत बड़ा है, मतलब इसके ऊपर पूरा दो घंटे का लेक्चर बन सकता है, है ना, आराम से, वो भी <laughs> ठीक है। इनफैक्ट सीक्वेंस सीरीज ही बहुत बड़ा है, आप अगर प्रॉपर पूरा डिटेल में पढ़ने जाओगे ना तो बहुत ज़्यादा टाइम कंज्यूमिंग है, बट हमने कोशिश करी है कि एकदम सारे कॉन्सेप्ट भी कवर हो जाए, क्वेश्चंस भी हम यहाँ पे सीख ले और एक क्विक रिवीजन हो जाए बेसिकली, राइट। तो क्विक रिवीजन के लिए ये वाली जो सीरीज है वो आप, आप अपने आप में बेस्ट है, राइट। तो yes, arithmetic mean, geometric mean, harmonic mean, इन तीनों को डिफाइन कैसे करते हैं, पहली बात तो ये सब होता क्या है, what is arithmetic mean, what is geometric mean, निकालेंगे कैसे, तो ये सब बेसिक बेसिक मैं आपको फटाफट बता देता हूँ। What is arithmetic mean? Arithmetic mean ये होता है कि सम ऑफ ऑब्जर्वेशंस, अगर आपके पास एन नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशंस है तो sum of observations divided by number of observation. Arithmetic mean is nothing but it is average. Average ले लो आप, एवरेज मतलब sum of observations divided by number of observations, है ना, that is arithmetic mean. Geometric mean कैसे निकालते हैं?
अगर आपको ज्योमेट्रिक मीन निकालना है तो जितने भी ऑब्जर्वेशंस है उन सबको मल्टीप्लाई कर दो और उनकी पावर कर दो वन अपॉन एन, जो भी नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशन है वो, ठीक है, n is the number of observations, तो वन अपॉन एन। यहां से ये ज्योमेट्रिक मीन का फॉर्मूला है, यहां से आपको ज्योमेट्रिक मीन मिल जाएगा। अगर आपको हार्मोनिक मीन निकालना है तो हार्मोनिक मीन का ये ऐसा होता है कि एन अपॉन और नीचे आएगा सम ऑफ द रेसिप्रोकल्स, नीचे आएगा sum of the reciprocals, one upon a one plus one upon a two, ऐसे करते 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 till one upon a n. तो ये फॉर्मूला है हार्मोनिक मीन का, ठीक है। तो ये तीनों के तीनों क्लियर है क्या? ज्योमेट्रिक मीन अगर आपको निकालना है यूज दिस। जैसे मान लो कल को पूछा जाए फॉर एग्जाम्पल कि find out the geometric mean of three comma three square comma three cube comma three की पावर फोर, तो बताओ कितना आएगा इसका आंसर। ये ये चार नंबर है और इन चारों नंबर का ज्योमेट्रिक मीन निकालना है, तो कैसे निकालेंगे? तो इन चारों नंबर को मल्टीप्लाई करेंगे, जिसका भी ज्योमेट्रिक मीन निकालना होता है उनको मल्टीप्लाई किया जाता है और one upon number of terms कितने हैं, चार, तो ये आ जाएगा। इसको, इसका जो भी वैल्यू आता है आप कैलकुलेट कर लो, आपको आंसर मिल जाएगा। समझ गए? This is the geometric mean of, तो ये कितना आएगा, थ्री की पावर हो गया सेवन एट नाइन टेन हो गया, टेन बाई फोर आ जाएगा, थ्री की पावर टेन बाई फोर मतलब फाइव बाई टू कर सकते हो आप, थ्री की power five by two. This is the geometric mean, ठीक है, this is the geometric mean. तो आप आराम से ये तीनों ही निकाल सकते हो, कोई बड़ी बात नहीं है। तो ये तो बेसिक डेफिनेशंस एंड फॉर्मूलाज हो गया, ठीक है। अब अब इसमें क्वेश्चन आते हैं इंसर्ट करने वाले, मतलब आपको दो नंबर पकड़ा देंगे, जैसे मान लो एक नंबर दे दिया ए और एक नंबर दे दिया बी, आपको बोलेंगे कि इसके बीच में n number of arithmetic mean insert करो। ये जो a one a two till a n है वो एरिथमेटिक मीन है, तो मुझे इन दोनों दो नंबर के बीच में एरिथमेटिक मीन इंसर्ट करना है, ठीक है, inserting arithmetic mean between two numbers. तो इसका कॉन्सेप्ट क्या होता है ध्यान से समझना, ठीक है। अगर एक बार समझ लिया ना तो फिर दोबारा दोबारा कुछ आपको करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। तो दो नंबर है ए और बी, फिक्स नंबर है, दोनों के बीच में मुझे n number of arithmetic mean insert करने हैं, ठीक है। तो ये ए वन ए टू जो आपको दिख रहा है वो सब एरिथमेटिक मीन है। अब इंसर्ट कैसे करेंगे, तो आपको इस तरीके से इंसर्ट करना है कि ये जो पूरी रिजल्टिंग सीरीज है ये एपी आ जाए। क्या आ जाए? एपी आ जाए। अगर ये एपी है तो एक काम करते हैं, इसका जो कॉमन डिफरेंस है, इसका जो कॉमन डिफरेंस है उसको मैं डी मान लेता हूं।
मैंने डी मान लिया, तो ए वन कितना आ जाएगा, ए वन आ जाएगा ए प्लस डी, इसका कॉमन डिफरेंस डी मान लिया ना, तो प्लस डी करते जाओ बस, फिर से प्लस डी करो तो ए टू का वैल्यू कितना आ जाएगा, ए टू का वैल्यू आ जाएगा ए प्लस टू डी, है ना। ए थ्री का वैल्यू कितना आ जाएगा, प्लस डी करते जाओ, जो भी ए टू का वैल्यू, ए टू का वैल्यू ये है ना, इसमें प्लस डी कर दो, इसमें प्लस डी करोगे तो ए प्लस थ्री डी। तो इसी तरीके से ए एन कितना आएगा, तो आपको यहां से पैटर्न दिख गया, थ्री में थ्री, टू में टू, वन में वन, तो ए प्लस एन डी आएगा यहाँ पे, ठीक है। ए एन का वैल्यू ये आएगा, और बी का वैल्यू क्या आएगा, जो ए एन है उसमें फिर से डी ऐड कर दो तो आपको बी मिलेगा। तो ये जो बी है that is nothing but A N, और इसमें डी ऐड कर दो, जो ए एन है उसमें डी ऐड कर दो तो बी मिलेगा, ठीक है। तो यहां से बेसिकली ये इक्वेशन आ गई, ये वाली जो इक्वेशन है यहां से आप कॉमन डिफरेंस निकाल सकते हो, ठीक है। तो कॉमन डिफरेंस कितना आएगा यहां से, देखो बी, ये ए को उधर भेज दो, बी माइनस ए, और this is equal to N plus one into D. तो यहां से फाइनली आप कॉमन डिफरेंस का फॉर्मूला बना सकते हो और वो फॉर्मूला ये बनेगा, ठीक है। This is the formula for common difference. मतलब अगर आपको ये दोनों नंबर गिवन है ए और बी, और आपको ये पता है कि कितने नंबर ऑफ अरिथमेटिक मीन आपको, एन क्या है, नंबर ऑफ अरिथमेटिक मीन जो आपको इंसर्ट करना है, तो सवाल वाले बताएंगे, राइट, बताएंगे कि आप पांच इंसर्ट करो, दस इंसर्ट करो, बीस इंसर्ट करो, तो जितने इंसर्ट करना है वो एन है, और बी और ए के बीच में इंसर्ट करना है, तो यहां से आपको कॉमन डिफरेंस मिल जाएगा। तो ये कॉमन डिफरेंस का फॉर्मूला एक तो आपको याद रखना पड़ेगा, ठीक है, सुपर इंपॉर्टेंट है अगर कोई भी मीन वाला सवाल आता है तो। एक तो ये, और दूसरा इसमें एक रिजल्ट होता है। रिजल्ट ये होता है कि ये जो जितने भी अरिथमेटिक मीन है ना, इन सबको अगर आप ऐड करोगे, like the sum of arithmetic means, the sum of all the inserted arithmetic means is always equal to n multiplied by arithmetic mean of A and B. A and B, आप खाली ए और बी का अरिथमेटिक मीन निकालो, मतलब ए और बी का एवरेज ले लो और उसको एन से मल्टीप्लाई कर दो। तो ये एक रिजल्ट है कि अगर आपको sum of all the arithmetic mean निकालना है तो आपको सारे अरिथमेटिक मीन निकालने की जरूरत नहीं है, आप सीधा सीधा ए और बी का अरिथमेटिक मीन निकालो और एन से मल्टीप्लाई कर दो, सीधा ये समेशन आ जाएगा। तो कभी-कभी ऐसा सवाल भी आता है कि find out the sum of the arithmetic means which are inserted. तो सम के लिए सीधा ए और बी का एवरेज करो, एवरेज करके एन से मल्टीप्लाई कर दो।
एन क्या है? कितने आपने इंसर्ट करे, पांच करे, दस करे, पंद्रह करे, कितने इंसर्ट करे, वो एन है, ठीक है। एक एक क्वेश्चन से ही देखते, जैसे फॉर एग्जांपल आपको यहाँ पे बोला है कि फोर है और सिक्सटी सेवन है, ये दो नंबर है और इनके बीच में बीस एरिथमेटिक मीन आपको इंसर्ट करना है, A one A two A three ऐसे करते करते ए ट्वेंटी, बीस एरिथमेटिक मीन इंसर्ट करने हैं। तो अब इसमें कॉमन डिफरेंस का फॉर्मूला क्या था? कॉमन डिफरेंस होता है b minus a upon n plus one, ये तो आपको डायरेक्टली याद होना चाहिए। तो b का वैल्यू सिक्सटी सेवन है, a का वैल्यू फोर है, और कितने हमने इंसर्ट करे बीस, ट्वेंटी प्लस वन, तो ये कितना आ जाएगा sixty three divided by twenty one, मतलब ये तो थ्री आ गया, ठीक है। तो d का वैल्यू थ्री आ गया। तो यहाँ पे ए वन का वैल्यू, अब आप थ्री ऐड करते जाओ, सारे आ जाएंगे A one A two A three, ठीक है। तो इसका वैल्यू कितना आएगा, four plus three seven, seven plus three ten, ten plus three अगला थर्टीन आएगा। ऐसे करते करते अगर ये वाला अगर आपको चाहिए तो इसमें से माइनस थ्री कर दो, इसमें से माइनस थ्री कर दोगे तो सिक्सटी फोर। तो ये है सारे के सारे एरिथमेटिक मीन जो हमने इंसर्ट करे, समझ गए ना, ये सारे आगे। और अगर इसका सम भी पूछा है ना, even if they are asking sum, इसका सम पूछा है तो आपको इन सबको ऐड करने की जरूरत नहीं है। आप सीधा सीधा क्या करो, अगर सम पूछा है तो ए और बी का एवरेज ले लो, ए और बी का एवरेज ले लो और उसको मल्टीप्लाई कर दो, आपने कितने एरिथमेटिक मीन इंसर्ट करे बीस, तो ये आएगा सम। आप इन सबको ऐड करोगे ना, यही आएगा, डायरेक्ट रिजल्ट है। आप ये जो डायरेक्ट रिजल्ट है उसको यूज कर सकते हो, समझ गए। तो जैसे हमने एरिथमेटिक मीन इंसर्ट करे, अब वैसे ही आपको ज्योमेट्रिक मीन भी इंसर्ट करने होते हैं, वैसे ही हार्मोनिक मीन भी इंसर्ट करने होते हैं। बट ज्योमेट्रिक और हार्मोनिक पे चलने से पहले एक सवाल हो जाए, एक सवाल हो जाए तो इसको ट्राई करो। चलो जेईई मेन दो हज़ार बाईस का सवाल है, इसको एक बार ट्राई करना। हाँ, N arithmetic means are inserted between A and, तो ए है और एन अरिथमेटिक मीन हमने इंसर्ट कर दिए, A one A two A three ऐसे करते करते A N, A and hundred, ठीक है। तो ये वाला नंबर हंड्रेड है, तो ये है। तो कॉमन डिफरेंस कितना आ जाएगा? कॉमन डिफरेंस आ जाएगा b minus a upon n plus one, ठीक है। तो ये आ जाएगा, एन का वैल्यू एन ही दे रखा है, n arithmetic means are inserted such that the ratio of the first mean, तो ये जो फर्स्ट वाला मीन है this to the last mean, to to the last mean, ठीक है। तो फर्स्ट वाला एरिथमेटिक मीन और लास्ट वाला जो एरिथमेटिक मीन है उसका रेशियो आपको गिवन है वन बाई सेवन, तो ये गिवन है। अगर ये गिवन है तो ए वन कैसे आएगा? ए वन होता है ए प्लस डी, और ये वाला कैसे लिखोगे आप, ए एन। तो ए एन अगर आपको चाहिए तो हंड्रेड माइनस डी कर दो आप, हंड्रेड माइनस डी होता है ना ये, तो भाई लास्ट वाले टर्म में से थोड़ा कम कर दो, है ना। तो ये आपको सेवन वन बाई सेवन दे रखा है, तो बस यहाँ से seven A plus seven D equal to hundred minus D आ जाएगा, मतलब seven A plus eight D equal to hundred आ गया। तो एक इक्वेशन ये आ गई, this is equation number one, ठीक है। और एक इक्वेशन आपको ये दे रखी है, ए प्लस एन का वैल्यू थर्टी थ्री दे रखा है, A plus N is equal to thirty three, तो ये इक्वेशन नंबर टू दे रखी है। और एक इक्वेशन ये है इक्वेशन नंबर थ्री। तो तीन इक्वेशन और तीन वेरिएबल दिख गया कि नहीं, सॉल्व करना है बस। तीन इक्वेशन तीन वेरिएबल, यहाँ पे तीन वेरिएबल है, ए है, एन है और डी है, ये तीनों ही आ जाएगा। तो कैलकुलेशन कर लोगे क्या, तीन इक्वेशन तीन वेरिएबल है, और कैलकुलेशन नहीं करना है तो इसका एक शॉर्टकट ये है कि आप ऑप्शन चेकिंग कर लो। तो एन का वैल्यू आपसे पूछा गया है, तो यहाँ पे एन का वैल्यू कितना होगा, एन का वैल्यू मेरे ख्याल से ट्वेंटी थ्री आएगा। आप रिवर्स ऑप्शन चेकिंग कर लो ना, एन का वैल्यू, क्योंकि अगर मैंने ट्वेंटी थ्री ले लिया तो ये दस हो जाएगा, है ना, तभी तो थर्टी थ्री आएगा। तो एन का वैल्यू ट्वेंटी थ्री, ए का वैल्यू टेन, तो यहाँ से कॉमन डिफरेंस आ जाएगा, कितना आएगा, ए का वैल्यू टेन है ना, तो ऊपर नाइन्टी हो गया और नीचे ट्वेंटी फोर हो गया। तो इसको आप कैंसिल कर लो, किससे कैंसिल करोगे, सिक्स से कर लो, तो फिफ्टीन बाई फोर आ गया, ठीक है, कॉमन डिफरेंस। अब कॉमन डिफरेंस और ए का वैल्यू पुट करना, यहाँ पे क्या ये हंड्रेड आएगा, चेक कर लो, मतलब ऑप्शन चेकिंग कर लो। तो सेवन इंटू टेन, तो ये तो सेवेंटी हो गया, और एट इंटू डी का वैल्यू है फिफ्टीन बाई फोर, तो क्या ये हंड्रेड आ रहा है, आ रहा है ना हंड्रेड, सेटिस्फाई कर रहा है। अगर सेटिस्फाई कर रहा है मतलब यही सही है। तो मतलब इस तरीके के सवालों में ऑप्शन चेकिंग कर लिया करो, ऑप्शन चेकिंग से जल्दी आ जाएगा आंसर, ठीक है। वो भी कर सकते हो, अदरवाइज सॉल्व कर लो, जैसा आपकी मर्जी है। फाइन, यस, तीन इक्वेशन तीन वेरिएबल है, बाकी तो आपको कॉन्सेप्ट वही वाला पता ही है, ठीक है। और आगे बढ़ते हैं फिर, अब बात करते हैं इंसर्टिंग ज्योमेट्रिक मीन। तो अगर मुझे ज्योमेट्रिक मीन इंसर्ट करनी है, है ना, मान लो ये G one G two G three ऐसे करते करते मुझे n number of geometric mean insert करनी है, G one G two G three dot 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 G N, ये n number of geometric mean मुझे ए और बी के बीच में इंसर्ट करनी है। तो यहाँ पे मैं आपको डायरेक्टली फॉर्मूला बता दूं क्या, यहाँ पे कॉमन रेशियो का फॉर्मूला निकल के आएगा बी बाई ए की power one upon N plus one, ये होता है।
तो ये एक आपको याद रखना है, ठीक है। यहाँ पे कॉमन डिफरेंस का फॉर्मूला क्या था, ये था, राइट, ये b minus a upon n plus one. तो जब आप एरिथमेटिक मीन इंसर्ट करोगे तो ये एपी होगा ना, इस एपी का कॉमन डिफरेंस ये होता है। जब जब ज्योमेट्रिक मीन इंसर्ट करोगे तो देन दिस इज जीपी, तो उस जीपी का कॉमन रेशियो आएगा। वो कॉमन रेशियो होता है b by a upon b by a की power one upon n plus one, ठीक है। तो ये सीधा सीधा आप लगा सकते हो, यहां से कॉमन रेशियो आ गया। और एक बार कॉमन रेशियो आ गया तो ये सारे आ जाएंगे, है ना। मल्टीप्लाई करते जाओ आर से, आर से मल्टीप्लाई करते जाओ, ये सारे आ जाएंगे। यस और नो? तो बस कॉमन रेशियो का फॉर्मूला याद करना है। और इसमें भी रिजल्ट वैलिड है, इसमें प्रोडक्ट ऑफ ज्योमेट्रिक मीन का रिजल्ट होता है। अगर आप इन सब का प्रोडक्ट निकालोगे ना, प्रोडक्ट ऑफ ज्योमेट्रिक मीन्स, तो ये होता है, ये होता है geometric mean of A B, just find out geometric mean of A and B और उसकी पावर एन कर दो। वहां पे मल्टीप्लाइड बाय एन किया था, इसमें पावर एन करना है क्योंकि जीपी है, सब कुछ मल्टीप्लिकेशन में होता है, राइट, यस और नो। तो ज्योमेट्रिक मीन निकाल लो ए बी का, ए बी का ज्योमेट्रिक मीन होगा रूट ए बी, यही होता है ज्योमेट्रिक मीन, और इसकी पावर एन। तो this will become the formula. अगर आपको इन सब का प्रोडक्ट चाहिए तो आप एक एक निकालने मत बैठो, आप सीधा ज्योमेट्रिक मीन ले लो ए और बी का और पावर एन कर दो। एन इज कि आपने कितने ज्योमेट्रिक मीन इंसर्ट करे, दस करे, बीस करे, पंद्रह करे, कितने करे, वो एन है। और ए और बी ये फर्स्ट वाला नंबर और लास्ट वाला नंबर है ए और बी, तो इसमें सब्स्टिट्यूट कर दो, सीधा प्रोडक्ट आ जाएगा इन सब का। ये डायरेक्ट रिजल्ट है, इसका डेरिवेशन वगैरह अगेन हम इसमें नहीं पढ़ेंगे, बट ये डायरेक्ट आप याद कर सकते हो, ठीक है, यस और no. Derivation is not important, but हाँ आपको अगर कोई सवाल आ गया तो रिजल्ट पता होना चाहिए ताकि आप लगा पाओ, <laughs> अदरवाइज लगा ही नहीं पाएंगे। अब सिमिलरली हार्मोनिक मीन अगर इंसर्ट करना है तो, तो जैसे ए है बी है और इनके बीच में मुझे n number of harmonic mean insert करना है। अब हार्मोनिक मीन इंसर्ट करना है मतलब ये एचपी बननी चाहिए, है ना, एचपी। एचपी हालांकि वैसे तो हमारे सिलेबस से डिलीट हो गया था, लास्ट ईयर ही डिलीट कर दिया था, इस साल का सिलेबस अभी तक मेरे ख्याल से आया नहीं है, बट मोस्ट प्रॉब्ली एचपी के सवाल ज़्यादा नहीं आते हैं, ठीक है। तो इसको आप वैसे ही थोड़ा सा इग्नोर कर सकते हो, बट फिर भी मैं खाली आपको फॉर्मूला बता देता हूँ इन केस अगर आ जाए, ठीक है। तो यहाँ पे क्या करना होता है, रेसिप्रोकल करना होता है एचपी में। एचपी का जो रेसिप्रोकल होता है वो एपी में होता है, राइट। एचपी का जो रेसिप्रोकल होता है वो एपी में होता है, और इस एपी का कॉमन डिफरेंस अगर आपको निकालना है तो उसका फॉर्मूला है, उसका फॉर्मूला क्या है, one by B minus one by A upon n plus one. ये ऑलमोस्ट वैसा ही है जैसा हमने एपी में बी माइनस ए किया था, इधर रेसिप्रोकल करके माइनस करना है, उतना ही फर्क है, ठीक है, क्योंकि एचपी में रेसिप्रोकल एपी में होता है।
तो बेसिकली ये भी एक आप याद कर सकते हो। तो ये तीन फॉर्मूलाज है मोटा मोटा। अगर आप देखोगे तो इधर b minus a upon n plus one, इधर कॉमन रेशियो है b by ए की power one upon n plus one, और इधर one by b minus one by a upon n plus one. ये ये मोटे मोटे तीन फॉर्मूलेज आपको याद करने पड़ेंगे, inserting arithmetic mean, inserting geometric mean और इंसर्टिंग हार्मोनिक मीन। ये तीनों ही आप इंसर्ट कर पाओगे बड़े आराम से। क्लियर है? यस और नो? और आगे बढ़ते हैं, ठीक है। अच्छा, अब लास्ट में बात करते हैं कि what is the relationship between A M, G M, H M. हाँ, ये वाला जो टॉपिक है ये सुपर इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो आपको बेसिकली सवाल आएंगे A M G M inequality वाले, जिसको हम बोलते हैं, वो सवाल आता है। तो basically A M, G M, H M, arithmetic mean को मैं थोड़ी देर के लिए ए बोल रहा हूँ, ज्योमेट्रिक मीन को थोड़ी देर के लिए जी बोल देते हैं, और हार्मोनिक मीन को थोड़ी देर के लिए एच बोल देते हैं। तो इन तीनों के बीच में क्या रिलेशन होता है? इन तीनों के बीच में दो रिलेशन होते हैं, ठीक है। पहला वाला तो शायद आपको पता ही है। पहला ये होता है कि arithmetic mean greater than equal to geometric mean greater than equal to harmonic mean. ये मैक्सिमम लोगों को पता ही होगा, और ये वैलिड होता है खाली पॉजिटिव नंबर्स के लिए। This is valid only for valid only for positive numbers, positive numbers के लिए ही वैलिड होता है, ठीक है। पॉजिटिव नंबर्स के लिए ही वैलिड होता है। मतलब आप ये रिलेशन लगा सकते हो, लेकिन नेगेटिव नंबर्स में नहीं लगता, ये पॉजिटिव में ही लगता है, ठीक है। तो एक तो ये होता है, और दूसरा ये भी होता है, ये पता नहीं आप लोगों को पता है कि नहीं, बट जी स्क्वायर का वैल्यू हमेशा ए इंटू एच के बराबर होता है ऑलवेज। ज्योमेट्रिक मीन का square is always equal to arithmetic mean into harmonic mean. Geometric mean का square is always equal to arithmetic mean into harmonic mean. तो तीन में से कोई भी दो गिवन है, तीसरा निकाल सकते हो इस फॉर्मूला से। मान लो ज्योमेट्रिक मीन गिवन है, एरिथमेटिक मीन गिवन है, फॉर्मूला में पुट करो, हार्मोनिक मीन आ जाएगा, ठीक है। तो तीन में से कोई भी दो गिवन है, तीसरा निकाल सकते हो। ये भी होता है, G square equal to A H होता है हमेशा, ऑलवेज, ठीक है। और arithmetic mean is always greater than equal to geometric mean is always greater than equal to harmonic mean. अच्छा, इसमें इक्वल टू साइन तभी आएगा, इक्वालिटी कब आती है बताओ? इसमें इक्वालिटी कब आती है, मतलब ये इक्वल टू साइन कब आता है? इक्वालिटी तभी आएगी when numbers are equal, when numbers are equal. मतलब आप इक्वल नंबर्स पे अगर आप ये लगाओगे ना, जैसे मान लो इक्वल नंबर है, मैंने एक नंबर ले लिया टू, दूसरा नंबर भी टू है, तो इनका एरिथमेटिक मीन कितना आएगा? ये आएगा एवरेज। और ज्योमेट्रिक मीन कितना आएगा? तो दोनों को मल्टीप्लाई करके पावर वन बाई टू करोगे, ये ज्योमेट्रिक मीन का फॉर्मूला होता है। और हार्मोनिक मीन में क्या होता है? N upon one by two plus one by two, मतलब रेसिप्रोकल करके ऐड करते हैं। तो इसका वैल्यू आप देखो कितना है, टू है, इसका वैल्यू भी टू है और इसका वैल्यू भी टू है, बराबर आ गया ना।
अरिथमेटिक मीन, ज्योमेट्रिक मीन और हार्मोनिक मीन बराबर आ गया, तो ये तीनों बराबर, तभी ये इक्वल टू तभी आता है जब नंबर इक्वल होते हैं। अगर आप टू और थ्री ले लोगे ना तो कभी बराबर नहीं होगा, तो हमेशा अरिथमेटिक मीन बड़ा होता है, फिर ये होता है, फिर ये सबसे छोटा होता है। समझ गए? तो अगर नंबर आपके डिस्टिंक्ट है तो एरिथमेटिक मीन ही बड़ा आएगा, हार्मोनिक मीन सबसे छोटा आएगा। लेकिन अगर नंबर आपके बराबर है तो सब बराबर आएगा, तीनों बराबर आएंगे। समझ गए? इफ नंबर्स आर इक्वल तो इक्वल टू साइन आएगा। अगर नंबर आपको कभी कभी ना क्वेश्चन में ऐसा लिख देते हैं कि भाई A B C are distinct positive numbers, तो डिस्टिंक्ट वर्ड लिखा है तो आपको ये यूज करना होता है, arithmetic mean greater than geometric mean greater than, है ना। This is for distinct numbers. अगर डिस्टिंक्ट नंबर्स बोला है तो इक्वल टू आने का सवाल ही नहीं है। इक्वल टू तो तब होता है जब नंबर्स इक्वल होते हैं, ठीक है। तो अगर डिस्टिंक्ट बोल दिया गया है सवाल में तो फिर आपको इक्वल टू लगाने की जरूरत नहीं है। बट हाँ, अगर कुछ भी मेंशन नहीं है तो फिर वो डिस्टिंक्ट नंबर्स भी हो सकते हैं और इक्वल नंबर्स भी हो सकते हैं, तो वहां पे आपको फिर ये जेनरिक वाला यूज करना पड़ता है। समझ गए? यस और नो? इसके ऊपर सवाल, इसके ऊपर सवाल थोड़े से चालाकी वाले आते हैं, ठीक है। तो ये काफी आपको सोच समझना पड़ता है, तो चालाकी वाले सवाल आप डेफिनेटली एक्सपेक्ट कर सकते हो। देखो ऐसा सवाल आएगा, ये सवाल क्या कह रहा है कि a plus B plus C का वैल्यू थ्री है, है ना। A plus B plus C का वैल्यू आपको गिवन है थ्री, तो आपको ये प्रूव करना है कि a square b cube c square, a square है, बी का क्यूब है और सी का स्क्वायर है, वो less than equal to something something है। तो अब देखो ऐसे सवाल जब भी आएंगे, सबसे पहले तो आप ये सोचो कि ये जो मुझे चाहिए ये सब मल्टीप्लाइड है, है ना, ए स्क्वायर बी क्यूब सब मल्टीप्लिकेशन में है। मल्टीप्लिकेशन मतलब ये ज्योमेट्रिक मीन वाली साइड ही इसको हम क्रिएट कर सकते हैं, क्योंकि एरिथमेटिक मीन में तो समेशन होता है ना, sum of observations, number of observations. Geometric mean में मल्टीप्लिकेशन होता है, तो ये ज्योमेट्रिक मीन वाली साइड हमें कुछ ना कुछ करके क्रिएट करना पड़ेगा। अब क्रिएट कैसे करेंगे, तो यहां पे आप ध्यान से देखो, ए स्क्वायर है मतलब ए मुझे दो बार चाहिए, मुझे ए कितनी बार चाहिए, ए मुझे दो बार चाहिए, ए स्क्वायर। तो उसके लिए आप क्या करो, ये जो ए है उसको दो पार्ट में ब्रेक करो। अब ए को दो पार्ट में ब्रेक करना तो ऐसे लिखना पड़ेगा ना, A by two A by two ऐसे लिखना पड़ेगा। बी मुझे कितना चाहिए, बी मुझे तीन बार चाहिए, तो बी को तीन पार्ट में ब्रेक करो, तो तीन इक्वल पार्ट कर दो, तीन इक्वल पार्ट मतलब B by three, B by three, B by three हो जाएगा। अरे चमका, तो ये तीन पार्ट में ब्रेक कर दिया इसको। और सी को दो पार्ट में ब्रेक करो, इसको मैंने दो पार्ट में ब्रेक कर दिया। और अब आप ये टोटल कितने नंबर्स हो गए, इसको हटा दो, ये देखो एक दो तीन चार पांच छह सात नंबर है ये टोटल। ये जो सात नंबर है इनके ऊपर आप लगा दो arithmetic mean greater than equal to geometric mean.
तो एरिथमेटिक मीन कैसे निकालेंगे? Sum of observations divided by number of observation. सात नंबर का सम है और डिवाइडेड बाय सात, sum of observations divided by number of observations. Geometric mean कैसे निकालेंगे? ये अरिथमेटिक मीन है, तो arithmetic mean will be greater than equal to इन सबका ज्योमेट्रिक मीन। तो ये सारे मल्टीप्लाई करेंगे ना, सारे मल्टीप्लाई करो और पावर में आएगा वन बाई सेवन, सारे मल्टीप्लाई कर दो। So A by two into A by two, A square by two square आ जाएगा, इधर C B cube by three cube आ जाएगा और C square by two square आ जाएगा, तो ये आ जाएगा। अब ये लेकिन क्या लिखा हुआ है? ये तो लिखा हुआ है A plus B plus C, और A plus B plus C का वैल्यू अपने को गिवन है कितना, थ्री। तो ये तो A plus B plus C ही तो लिखा हुआ है, तो A plus B plus C का वैल्यू पुट कर दो थ्री, है ना, तो ये बन जाएगा थ्री, ये पूरा बन गया three divided by seven greater than equal to, इधर देखो A square B cube C square, नीचे आ जाएगा टू की पावर फोर और थ्री की पावर थ्री, और ये जो पावर वन बाई सेवन है उसको इधर शिफ्ट कर देना तो पावर सेवन आ जाएगा। वन बाई सेवन को इधर शिफ्ट करेंगे तो सेवन हो जाएगा, ठीक है। और इसको भी क्रॉस मल्टीप्लाई कर देना तो थ्री की पावर सेवन नीचे सेवन की पावर सेवन, ये इधर आ जाएगा टू की पावर फोर थ्री की पावर थ्री। चमक गया, ये आ गया देखो हैंड्स प्रूव्ड, <coughs> दिख गया कि नहीं? तो ये वही तो आ गया, थ्री की पावर टेन आ गया ना। इन दोनों को क्लब कर लो तो थ्री की पावर टेन, टू की पावर फोर और सेवन की पावर सेवन आ गया। Hence proved this quantity is less than equal to this quantity. तो आपको बेसिकली ये दिमाग लगाना पड़ेगा, सोचना पड़ेगा कि इसको मैं कितने टुकड़े में ब्रेक करूं कि मुझे ए स्क्वायर मिल जाए। तो ए स्क्वायर चाहिए, दो टुकड़े कर दो। क्यूब अगर चाहिए तो थ्री इक्वल पार्ट्स, और अगर पावर फोर चाहिए तो तो चार टुकड़े कर दो, A by four, A by four, A by four, A by four, चार नंबर बन जाएंगे, ठीक है। और नंबर भी, हाँ चार नंबर भी बन जाएंगे, <laughs> ठीक है, नंबर भी चार ही मिलेंगे। इस तरीके के सवाल आएगा तो ऐसे ही करना पड़ता है। समझ गए कि नहीं? यस और नो, क्लियर है? यस, चलो तो हाँ, इसी के साथ sequence and series हमने पूरा रिवाइज किया है, ठीक है। तो डेफिनेटली I hope कि आप लोगों को ये वाला जो सेशन है वो डेफिनेटली काफ़ी सारी चीज़ें हमने वैसे कवर करने की कोशिश करी है, ठीक है। पूरा जो लेक्चर है उसके नोट्स आपको मिल जाएंगे, तो आप लोग शॉर्ट नोट्स बना लेना। एंड डेफिनेटली जो भी हमने पढ़ा है उसके ऊपर आप आज या कल में ही अगर थोड़े से क्वेश्चन प्रैक्टिस कर सकते हो तो, तो बेस्ट हो जाएगा, ठीक है। तो थोड़े से प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस जो है वो आप लगा लो, इसी टॉपिक के ऊपर लगा लो, जैसे जीपी के लगा लो, एपी के लगा लो, एजीपी के लगा लो, शॉर्ट नोट्स बना लो सबसे पहले तो, ठीक है। शॉर्ट नोट्स क्योंकि काफ़ी इंपॉर्टेंट है।
एंड डेफिनेटली ये वाले जो नोट्स है इसको भी आप डाउनलोड करके इससे भी आप अपने शॉर्ट नोट्स बना सकते हो, ठीक है। बाकी जो भी बच्चे नए हैं जिनको नहीं पता है तो अपना बूस्टर बैच भी ऑलरेडी स्टार्ट हो चुका है, ठीक है। तो डेफिनेटली आप इसमें एनरोल कर सकते हो। यहाँ पे हम डेफिनेटली आपको ये सारे फीचर्स मिल जाएंगे, है ना। टॉपिक वाइज लेक्चर्स है, फिर आपके जो बूस्टर सेशंस होते हैं वो आपके लाइव होते हैं, ठीक है, जहाँ पे हम मोस्ट इंपॉर्टेंट एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस भी डिस्कस करते हैं जो कि नॉन पीवाईक्यूज है, ठीक है। तो जो भी बच्चे ऐसे होते हैं जिनकी डिमांड रहती है कि सर हमें थोड़े से नॉन पीवाईक्यूज प्रैक्टिस करने हैं, तो वो भी हम यहाँ पे करते हैं। बाकी प्रीवियस ईयर क्वेश्चन आपको 2023 के सारे कराए जा रहे हैं टॉपिक वाइज वो भी, ठीक है। तो डेफिनेटली वो भी आपका इसी में, इसी बैच में सब कुछ कवर्ड है, तो आप इसको ज्वाइन कर सकते हो। ऑलरेडी ये स्टार्ट हो गया है तो ज़्यादा लेट मत करना, जितना लेट उतना फिर बैकलॉग हो जाएगा, <laughs> ठीक है, फिर मज़ा नहीं आएगा, क्योंकि यहाँ पे वीकली टारगेट्स हम लेके चल रहे हैं कि एक हफ्ते में आपको इतना ख़त्म करना ही है। अब उसमें लैग कर गया तो फिर बाद में मज़ा नहीं आएगा, राइट। तो इसीलिए जितना जल्दी आप करोगे उतना आपके लिए ही यहाँ पे फ़ायदा है, ठीक है। चलो ठीक है ना, बाकी हम मिलेंगे अगली क्लास में। आ, और, और कोई डाउट? कितने ईयर के पीवाईक्यू करने चाहिए बता दो सर। यार मेरे हिसाब से क्योंकि टाइम थोड़ा कम है, है ना, तो एटलीस्ट आप 2023 और 2022 के तो कर ही लो। और मैं आपको लॉजिक भी बताता हूँ, 2023 के जितने भी प्रीवियस ईयर क्वेश्चन मैंने देखे हैं ना, इसमें वैरायटी थोड़ी ज़्यादा है, है ना, वैरायटी जो है वो थोड़ी सी ज़्यादा है, है ना, और इसमें थोड़े टफ सवाल ज़्यादा है, थोड़े लेंदी और टफ सवाल आपको प्रैक्टिस करने हैं तो 22 में मिलेंगे, 23 में आपको थोड़े वैरायटी वाले सवाल मिलेंगे, तो अलग-अलग टॉपिक के और अलग-अलग कॉन्सेप्ट के वो आपको 23 में मिलेंगे थोड़े ज़्यादा, 22 में थोड़े से आपको टफ टाइप के सवाल मिलेंगे। तो जो भी आप पेपर एक्सपेक्ट कर सकते हो ना, वो इन दोनों के बीच में एक्सपेक्ट कर सकते हो। तो जो मेरा मानना है, जो 2024 का पेपर आएगा, है ना, अगर आप मुझसे पूछोगे, क्योंकि 22 में तो यार बहुत ज़्यादा टफ था, तो उससे थोड़ा सिंपल, और 2023 वाले जो पेपर थे वो ऑलमोस्ट मतलब बैलेंस्ड आए थे, अच्छे पेपर्स आए थे, तो ऑलमोस्ट वैसा या उससे थोड़ा सा ऊपर लेवल का आप यहाँ पे एक्सपेक्ट कर सकते हो। तो इन दोनों के बीच में है <laughs> 2024, तो इसीलिए आप एटलीस्ट मिनिमम ये 2 साल के तो कर ही लो। इसके बाद अगर आपको टाइम मिल जाए तो आप राउंड 2 में, अ, 2021 वाले भी ट्राई कर सकते हो, बट प्रीवियस ईयर क्वेश्चन करने के अलावा आपको और कुछ करने की जरूरत नहीं पड़ेगी अगर आपके कॉन्सेप्ट्स बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है तो, ठीक है। यस, चलो ठीक है ना, बाकी अगली क्लास में मिलेंगे। Thank you so much, bye.